कहानी की शुरुआत होती है एक एंटीक म्यूजियम को दिखाते हुए, जहां अचानक से एक चोरी हुआ नागा पर्ल एंटीक पीस वापस आ गया था। तो यहीं पर हमारी कहानी का main lead special crime unit captain Prash एक मिशन को अंजाम देने आया था और यहीं पर कहानी की फीमेल लीड वीटा भी आई हुई थी, जो पुलिस एकेडमी पास आउट थी और अभी अभी इसका selection special crime unit team में हुआ है। तो दोनों म्यूजियम में आने के लिए सिक्योरिटी लाइन में लगते हैं, जहाँ पर वीटा को प्राश को देखकर डाउट हो जाता है, क्योंकि वो काफी इधर उधर देख रहा था और अपने साथ लाए बैग को काफी संभाल रहा था। अब वीटा एक बहुत ही एक्सपर्ट क्रिमिनल और साइकोलॉजिकल एनालिस्ट थी, इसीलिए अब उसे पूरा यकीन था कि प्राश यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ करने आया है, इसीलिए वो उसे पहले तो दूर से फॉलो करती है। प्राश को भी डाउट हो जाता है कि कोई तो उसे देख रहा है, तो वीटा पीछे से उसके करीब चली आती है उसके बैग को टच करने पर प्राश पहले ही बैग हटा देता है, जिससे वीटा का हाथ पहले उसके पैर पर, जिन्हें हटाने पर प्राश के चेस्ट पर पड़ता है। तो वीटा उसे सॉरी कहकर निकल जाती है और सिक्योरिटी को प्राश के बारे में बताने जाती है, जो प्राश नोटिस कर लेता है। तो वीटा भाग कर वॉशरूम जाती है, वहीं प्राश उस नागा जेम के पास अपना बैग रख देता है जिसमें टाइमर लगा हुआ था। तो वीटा वॉशरूम के सिक्योरिटी सिस्टम से सिक्योरिटी को इन्फॉर्म करती है कि म्यूजियम के अंदर ब्लैक कपड़े और ब्लैक हैट पहना हुआ आदमी उसे डेंजरस लग रहा है, जो अपने साथ एक बैग भी लेकर घूम रहा है, इसमें हथियार भी हो सकते हैं। पर सिक्योरिटी को उसकी बात मजाक लगती है। वो जैसे ही वॉशरूम से बाहर आती है, तो प्राश दरवाजे पर उसका मुंह बंद कर देता है, कहता है कि मेरे काम के बीच मत पड़ो क्योंकि मैं कोई डेंजरस आदमी नहीं हूँ। पर वीटा चिल्लाने की कोशिश करती है, तभी वहाँ से कुछ लोग गुजर रहे होते हैं, इसलिए प्राश उसे किस करने का नाटक करता है, पर वीटा उसके हाथ में काट कर म्यूजियम के अंदर भाग जाती है। तो प्राश उसे फॉलो करने आता है। वीटा उस नागा जेम की ओर भागती है क्योंकि उसी के पास प्राश का बैग रखा हुआ था, पर तभी वहाँ रखी दूसरे एंटिक्स में से स्मोक बॉम्ब्स फूटने लग जाते हैं, जिससे लोग पैनिक होकर इधर उधर भागने लग जाते हैं। तो प्राश उन सभी को नीचे बैठ जाने के लिए कहता है और वीटा को रोकने के लिए भागता है और उसे सही टाइम पर बचा लेता है। वही हम देखते हैं जो इस म्यूजियम का ओनर था उसी ने ये सारा प्लान बनाया था एंटिक पीसेस को चुराने का, जिस बारे में प्राश को पता चल गया था, इसीलिए वो इसे पकड़ने के लिए आया था। तो इस बंदे का नाम था मिस्टर ईग। तो ये लोग एंटिक पीसेस को लेकर भाग ही रहे थे, तभी प्राश यहाँ पहुंच जाता है जो मिस्टर ईग को पकड़ने ही जा रहा था, पर तभी उसका पीछा करते हुए वीटा भी यहाँ पहुंच जाती है, जो प्राश को क्रिमिनल समझ लेती है, इसलिए वो प्राश को रोकने लग जाती है। पर इस चक्कर में मिस्टर ईग यहाँ से भाग जाता है। प्राश वीटा से अपने आप को छुड़ाकर उसके पीछे जाता है, लेकिन वो तो निकल चुका था। वीटा पुलिस को प्राश के बारे में ही बता रही होती है क्योंकि उसे तो अभी वही चोर लग रहा था। तभी यहाँ पर प्राश पहुंच जाता है, जिसे देख पुलिस वाला उसे सैल्यूट करते हुए कैप्टन बुलाता है। तब वीटा को समझ आता है कि उसने गड़बड़ी कर दी है, इसीलिए कैप्टन उसे डांट कर चला जाता है। अब स्पेशल क्राइम यूनिट में एक और ऑफिसर आने वाली थी, जिस लिस्ट में वीटा का भी नाम था, जो कैप्टन देखता है, पर उसकी फिजिकल परफॉर्मेंस बस 50% थी, इसीलिए कैप्टन उस पर ध्यान नहीं देता। इधर Vita special crime unit join करने के लिए उनके ऑफिस पहुंच जाती है, जहां वीटा को दूसरे ऑफिसर्स काम समझा ही रहे थे कि तभी बाहर उन्हें एक धमाके की आवाज सुनाई देती है। तो इनकी टीम में टाइगर गैंग के एक मेंबर को अरेस्ट किया था, इसीलिए इन सबको लगा कि टाइगर गैंग उसे छुड़ाने के लिए आए हैं। तो सभी भागकर नीचे आते हैं, जहां वो टाइगर गैंग का मेंबर पुलिस को चकमा देकर भाग रहा था, पर एक और नई ऑफिसर मिंग उसे पछाड़ के रख देती है। पर वीटा उस टाइगर गैंग के मेंबर को एनालाइज करती है तो उसके एक्सप्रेशन से वो समझ जाती है कि यहाँ पर तो कुछ और ही खिचड़ी पक रही है, इसीलिए वो सभी जल्दी से अपने ऑफिस में आ जाते हैं, जहाँ पर टाइगर गैंग का बॉस और उसके दूसरे साथी उसके गैंग के खिलाफ जो सारे एविडेंस यहाँ पर थे उन सबको चुराने के लिए आए थे। उनका प्लान यही था कि टाइगर गैंग का जो मेंबर अरेस्ट हुआ था वो पुलिस का ध्यान भटकाएगा और इनके ऑफिस के पास वाले बिल्डिंग टाइगर गैंग वाले इनके ऑफिस में एंट्री मारेंगे और सबूत लेकर निकल जाएंगे।
से
पर वीटा उस गैंग मेंबर के एक्सप्रेशन और इशारों से समझ गई थी उनके ऑफिस में कुछ तो गड़बड़ होने वाली है।
थी
तो इस तरह से सारे टाइगर गैंग वालों को अरेस्ट कर लिया जाता है। अब वीटा के एनालाइजिंग स्किल से सारे ऑफिसर्स इंप्रेस हो गए थे। तभी यहाँ पर चीफ आते हैं जो कहते हैं कि कैप्टन ने तो बस एक ही ऑफिसर को रिक्रूट करने के लिए कहा था। तो चीफ मिंग और वीटा की एकेडमी परफॉर्मेंस को चेक करते हैं, जिसमें मिंग का फिजिकल परफॉर्मेंस और क्रिटिकल थिंकिंग दोनों ही सही था। वहीं वीटा का फिजिकल परफॉर्मेंस बस फिफ्टी परसेंट था, इसलिए चीफ उसे दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट करने की बात करते हैं।
था।
तो वीटा उनसे रिक्वेस्ट करती है कि वो एक बार कैप्टन से इस बारे में बात करेगी।
हैं। अब
वीटा के क्रिटिकल थिंकिंग और एनालाइजिंग स्किल से चीफ को भी लगा कि वीटा को एक चांस मिलना चाहिए, इसीलिए वो उसे स्पेशल क्राइम यूनिट में ही रखने के लिए मान जाते हैं।
ये
पर दूसरे ऑफिसर्स उसे बताते हैं कि सिर्फ क्रिटिकल थिंकिंग से तुम इस टीम में नहीं टिक पाओगी, क्योंकि हमारे कैप्टन कुछ ज्यादा ही स्ट्रिक्ट है फिजिकल परफॉर्मेंस को लेकर, क्योंकि हमें बहुत सारे मिशन में जाना पड़ता है जहाँ हमें कई तरह की फाइटिंग से गुजरना पड़ता है, इसलिए तुम्हें अपना फिजिकल परफॉर्मेंस बढ़ाना पड़ेगा।
हैं। हैं।
अगली सुबह वीटा मिंग के साथ जॉगिंग करने के लिए जाती है, जहाँ पर एक लड़की को मारने के लिए एक ट्रैप का यूज किया गया था ताकि ये एक एक्सीडेंटल मौत लगे। अब वीटा और मिंग उस लड़की को बचा लेते हैं। अब इस जगह को अच्छे से एनालाइज करने के बाद और उस लड़की के बैकग्राउंड को जानने के बाद वीटा समझ जाती है कि किलर कौन होगा। वहीं कैप्टन को भी इस जगह का फोटोज वगैरह भेज दिया जाता है, जहाँ वीटा भी सेम कैप्टन की तरह ही एनालाइज करता है और वो भी उस कल्प्रिट का पता लगा लेता है।
है।
तो सब लोग एक बिल्डिंग में पहुंच जाते हैं उस कल्प्रिट को पकड़ने के लिए, जहाँ पर टीम लीडर वीटा को बाहर ही रुका देता है क्योंकि फाइटिंग उसे आती नहीं थी। वो कल्प्रिट तो वीटा को ही पकड़ कर टेरेस पर ले जाता है, जहाँ उसके गले पर वो चाकू रख देता है, लेकिन कैप्टन उस कल्प्रिट को मारकर उसे बचा लेता है।
पर तो क्या
कैप्टन ऑफिशियली मिंग को अपनी टीम में अपॉइंट करता है, जिससे वीटा तो कैप्टन के पीछे ही पड़ जाती है क्योंकि वो भी सिलेक्ट हुई थी इस पोस्ट के लिए।
है।
तो वीटा जब उसका पीछा ही नहीं छोड़ रही थी, इसीलिए कैप्टन उसकी एबिलिटी प्रूव करने के लिए उसे तीन महीने के प्रोबेशन पीरियड का टाइम देता है।
उसे है।
इससे वीटा तो फुल कॉन्फिडेंस के साथ कहती है कि वो अपने फिजिकल एबिलिटीज को प्रूव करके रहेगी। इसके बाद एक बच्ची की किडनैपिंग का केस आता है, इसकी इन्फॉर्मेशन निकालते हुए इन्हें पता चलता है कि उस लड़की की मां ने लॉटरी जीतने के लिए नागा गॉड को अपनी बेटी का सेक्रीफाइस किया था।
है। ये
तो उस लड़की के घर में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ये लोग जाने वाले थे, जहाँ वीटा भी जाना चाहती थी पर कैप्टन उसे मना कर देता है क्योंकि अगर वहाँ किसी ने अटैक किया तो वीटा अपने आप को ही बचा नहीं पाएगी।
था। किया।
लेकिन वीटा कहती कि मैं अपने आप को प्रोटेक्ट कर लूंगी। तो कैप्टन उसे एक जैकेट पहना देता है और एक मार्कर से उस पर अटैक करके उसे बचने के लिए कहता है, इसमें वीटा फेल हो जाती है।
तो है।
इसलिए कैप्टन उसे स्ट्रिक्टली मना करते हैं यहाँ से बाहर जाने के लिए और वो अपनी टीम के साथ उस लड़की के घर में पहुंच जाता है, जहाँ उस लड़की की माँ ने तो सारे सबूत ऑलरेडी मिटा दिए थे।
थे।
इसलिए कैप्टन और उसकी टीम को यहाँ पर कुछ नहीं मिलता। पर कैप्टन उस लड़की की माँ से सच्चाई उगलवा लेता है कि वो नागा गॉड की पूजा करने के लिए जंगल के पास एक मंदिर गई थी, जहाँ हम देखते हैं कि उस मंदिर के पीछे बहुत सारी लड़कियों को बंद करके रखा गया था और बेसिकली नागा गॉड को सेक्रीफाइस के नाम पर ह्यूमन ट्रैफिकिंग चल रही थी और लूगर नाम का गैंग इस रैकेट को चला रहा था। अब कैप्टन अपनी टीम के साथ जंगल पहुंच जाता है, पर उन गैंग वालों ने अपनी जगह बदल ली थी, इसलिए वहां पर भी उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। इधर वीटा ऑफिस में बैठकर ही इस केस की इन्वेस्टिगेशन कर रही थी और इस केस के क्लूज को जोड़ रही थी। तो बाहर जाकर इस केस के बारे में छानबीन करने के लिए वो अपने भाई वासु को लगा देती है, जो उसे काफी सारे इन्फॉर्मेशन देता है। वीटा आगे की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बाहर जा ही रही थी, तभी उसका शुक्रिया अदा करने के लिए मिस्टर सेन पहुंच जाता है, जिसकी बहन की जान बचाई थी वीटा और उसकी टीम ने। पर ये सेन थोड़ा ज्यादा ही फ्लर्टी टाइप का था, जो आते ही वीटा पे लाइन मारने लग जाता है और उसके सामने खुद की ही तारीफ़ करने लग जाता है, पर वीटा उसे कोई भाव ही नहीं देती।
थोड़ी
थोड़ी देर में कैप्टन एंड टीम ऑफ़िस वापस आते हैं तो वीटा घर जाने के लिए निकल जाती है, क्योंकि ऑफ़िस में तो उसे कोई काम ही नहीं दिया गया था। इधर कैप्टन उस लापता लड़की के घर के बाहर की सीसीटीवी फुटेज का कॉपी मंगा लेता है, जिसमें वो एक सॉसेज कंपनी की वैन देखता है, जिस पर उसे डाउट होता है तो उस बारे में पता करता है। इधर वीटा ने भी अपने भाई से कहकर उस जगह का सीसीटीवी मंगा लिया था और सेम उसे भी वही डाउट होता है उस वैन पर, जिसके बारे में पता करके वो अच्छे से उस फुटेज को चेक करती है तो उसे फुटेज में एक लड़की दिखाई देती है, इसलिए वो इस बारे में बताने के लिए कैप्टन के पास ऑफ़िस आती है। पर तब तक कैप्टन निकल चुका था उस सॉसेज फैक्ट्री को ढूँढने के लिए तो वो उस फैक्ट्री के बाहर से नज़र रखता है, जहाँ अंदर तो बहुत सारे क्रिमिनल्स थे और उनमें से एक म्यूज़ियम वाला मिस्टर एक भी था। अब यहाँ पर छुपते हुए वीटा भी पहुँच गई थी। अब वीटा के चक्कर में वो गुंडे इन्हें देख लेते हैं, जिस वजह से गुंडों के साथ कैप्टन की फाइट हो जाती है, जिस दौरान वो गुंडे उसे ब्लैक लायन कहकर बुलाते हैं। वहीं उसके कंधे पर एक अजीब से चोट का निशान होता है। अब कैप्टन उन सब की धुलाई करके वीटा को लेकर बाहर चला आता है। अब वीटा बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस लड़की थी, इसीलिए वो अभी कैप्टन से बहस करने पे उतर आती है।
और
पूछने लग जाती है कि वो लोग आखिर आपको ब्लैक लायन क्यों बुला रहे थे, कहीं आप उन सबको पहले से तो नहीं जानते और आपके कंधे पर जो चोट का निशान है कहीं इसी से रिलेटेड तो नहीं है।
वो
जो सुन कैप्टन उसे चुप करा देता है, उसे ऑफ़िस का काम करने के लिए कहता है। तो वीटा कहती है उसे इस केस की आई विटनेस मिल गई है जिसे आप भी ढूंढ नहीं पाए। तो कैप्टन उसकी बकबक सुनकर उसे कार में बिठाकर ऑफ़िस वापस ले जाता है। अब अगले दिन वीटा के तो चर्चे हो जाते हैं ऑफ़िस में कि उसने इस आई विटनेस को ढूंढकर ये केस ही सॉल्व कर दिया। सब लोग कहने लग जाते हैं कि अब कैप्टन वीटा को तो परमानेंटली रख लेंगे, पर इन सबको झटका तो तब लगता है जब वो आई विटनेस यहाँ पर आती है, जिसका नाम था उयन, पर वो तो देख ही नहीं सकती थी, जिसे देखकर वीटा तो एकदम हैरान हो जाती है, क्योंकि कल रात तो उसने कैप्टन के सामने बहुत बड़ी बड़ी बात कर दी थी। तो जब कैप्टन को पता चलेगा कि ये आई विटनेस तो देख ही नहीं सकती तो वीटा का क्या होगा। हमें नागा गैंग को दिखाया जाता है, जिनका लीडर था लूगर। तो उसके गैंग मेंबर्स आकर उसे बताते हैं कि उन्होंने ब्लैक लायन को देखा। लूगर का फेस हमें यहाँ पर नहीं दिखाया जाता, पर वो ब्लैक लायन नाम सुनकर कुछ सोचने लगता है। इधर वो आई विटनेस देख नहीं सकती, जिस वजह से कैप्टन तो वीटा को बहुत कुछ सुनाता है, पर फिर भी वीटा इस इन्वेस्टिगेशन का पार्ट रहना चाहती थी, इसलिए वो उसे कहती है कि अभी भी मेरे पास तीन महीने का टाइम है, तो मैं आपको मेरी एबिलिटी प्रूफ करके दिखाऊँगी। पर कैप्टन हमेशा की तरह उसे यहीं पर बैठकर काम करने के लिए कहता है, पर वीटा तो फिर से उसके पीछे ही पड़ जाती है। कैप्टन तो ऐसे ही उसके बकबक से परेशान था ही, तभी यहाँ पर सेन फ्लावर्स लेकर पहुँच जाता है वीटा पे चांस मारने के लिए। अब सेन की फैमिली काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल थी और चीफ के साथ उसकी अच्छी खासी पहचान थी, इसीलिए कैप्टन भी उसे ज़्यादा कुछ नहीं बोलता, बस काम के टाइम पे ऑफ़िस आने से मना करता है और जाते जाते वीटा को फाइल्स रूम में ड्यूटी देकर जाता है, जहाँ वीटा को ह्यूमन ट्रैफिकिंग गैंग के बारे में रिपोर्ट्स मिलती है। जिस फ़ाइल को पढ़कर उसे पता चलता है कि पाँच साल पहले कैप्टन और उसके एक साथी ने लूगर गैंग का खात्मा किया था, जिस दौरान कैप्टन के दोस्त बार्डिन की मौत हो गई थी। इधर कैप्टन अपने दोस्त को याद कर रहा होता है बचपन से लेकर उनके आखिरी वक्त तक, जब दोनों अंडरकवर बन के नागा गैंग में शामिल हुए थे। असल में बार्डिन का भी फ़िज़िकल परफॉर्मेंस ठीक नहीं था और सेम वीटा की तरफ़ वो भी एक बहुत ही अच्छा एनालिस्ट था।
लेकिन उस मिशन में बार्डिन को अपनी जान गंवानी पड़ी और यही रीजन है कि कैप्टन अपनी टीम में सारे ऑफिसर्स को फिजिकल परफॉर्मेंस के बेसिस पर सिलेक्ट करता है और इसीलिए वो वीटा को किसी भी मिशन में शामिल नहीं करना चाहता। पर वीटा तो अपनी एबिलिटी उसे प्रूव करना चाहती है, इसलिए वो अपने भाई को उयान के पास भेजती है उससे कुछ पूछताछ करवाने के लिए। तो वासु पहुंच जाता है उयान के डेजर्ट शॉप पे, जहाँ वो उसे अपना इंट्रोडक्शन देता है और वीटा के कहने पर वो उसे पूछताछ करने के लिए आया है ये बताता है। अब दोनों में काफी सारी कैजुअल बातें भी होती है, जिससे वासु को तो उयान काफी ज्यादा पसंद आती है। जिसके बाद वासु उसे उस दिन के बारे में पूछता है जब वो उस गायब हुई लड़की के घर के बाहर खड़ी थी। तो उयान उसे बताती है कि उसने काफी अनफेमिलियर शटर ओपन होने की आवाज सुनी थी और काफी लोगों के पैरों की आवाज भी सुनी थी। ये जानकर वीटा तो खुद ही इन्वेस्टिगेशन करने के लिए पहुंच जाती है, वो भी किसी को भी बिना बताए। वो उस गायब हुई बच्चे के घर के आसपास अच्छी तरह से देखने लग जाती है। वहीं हम देखते हैं कि कैप्टन भी यहीं पर था और छुप कर उयान पे नजर रख रहा था। तो उस घर के पीछे वो एक गली दिखती जिसमें वो चली जाती है। सामने उसे एक सीढ़ी दिखती है जिससे उठने के चक्कर में पास रखे बैम्बूज उसके ऊपर गिरने लगते हैं, जिससे वो बच जाती है। तो वो सीढ़ियों से बिल्डिंग के ऊपर उठ जाती है, जहाँ वाटर टैंक के पास उसे काफी सारे सिगरेट दिखते हैं और उस वाटर टैंक में एक बंद पड़े घर का भी कनेक्शन लगा हुआ था। ये देखकर उसे डाउट हो जाता है। तो जैसे ही वो सारी चीजों को रिकॉल करती है, एनालाइज करती है कि वो किडनैपर्स इसी बंद पड़े बेसमेंट वाले घर में है, तो वो कॉल करके अपने सारे फेलो ऑफिसर्स को बुलाती है। दूसरी ओर हम कैप्टन को देखते हैं जो पहले ही बंद पड़े घर में घुस जाता है और उन गुंडों से फाइट करने लग जाता है। थोड़ी देर में बाकी ऑफिसर्स भी पहुंच जाते हैं, तो वो सभी साथ मिलकर सारे क्रिमिनल्स को पकड़ लेते हैं और यहाँ पर म्यूजियम वाला मिस्टर एग भी पकड़ा जाता है। जिसके बाद अच्छे से छानबीन करके वो लोग यहाँ से सारी लड़कियों को भी निकाल लेते हैं जिन्हें ड्रग्स के इंजेक्शन दिए गए थे। तो उन सारी लड़कियों के पेरेंट्स को जेल हो जाती है क्योंकि उन सभी ने अपनी बेटियों को काइंड ऑफ बेचा ही था और ज्यादातर वो सभी सौतेले माँ बाप थे। तो सारी लड़कियों को केयर फैसिलिटी भेज दिया जाता है। वीटा कैप्टन से बात करने आती है, जहाँ उसे कहती है कि आप मेरा पीछा करते हुए आए हैं ना। देन उसके हाथ में चोट देखकर वो उसे कहती है कि उन बैम्बू से भी आपने मुझे बचाया था। कैप्टन कहता है कि हाँ, और इससे मैं पूरी तरह से समझ चुका हूँ कि तुम अपने आप को क्रिमिनल से क्या बैम्बू से भी प्रोटेक्ट नहीं कर सकती, पर इस बार तुमने काफी अच्छा काम किया, इसके लिए तुम्हारी तारीफ तो बनती है, पर फिर भी मेरे ऑर्डर्स को तुम नहीं मानी। लेकिन तुमने अकेले उस घर के अंदर जाने से पहले सारे ऑफिसर्स को बुला लिया, ये अच्छा किया, वरना अब तक तो तुम जिंदा ही नहीं होती। इसलिए आगे से मेरी बात मानना और अकेले कुछ भी इन्वेस्टिगेशन करने मत जाना। जिसके लिए वीटा हाँ करती है। तो कैप्टन उसे कल सुबह सात बजे ट्रेनिंग ग्राउंड पे आने के लिए कहता है क्योंकि वो पर्सनली उसकी ट्रेनिंग कराएगा। जिसमें वीटा तो बहुत खुश होती है। इधर नागा गैंग वाले अपने लीडर लूगर को मिस्टर एग के अरेस्ट होने के बारे में बताता है, पर लूगर को इतना भरोसा था कि मिस्टर एग पुलिस वालों को उसके बारे में कुछ भी नहीं बताएगा। और सच में जब कैप्टन मिस्टर एग का इंट्रोगेशन कर रहा था तब एग कुछ नहीं बताता, बस उसे ये कहता है कि तुमने जिससे पंगा लिया है वो कोई आम आदमी नहीं है। कैप्टन कहता है कि मैंने पाँच साल पहले तुम्हारे बॉस लूगर को मार दिया था और अगर वो किसी तरह से बच भी गया है तो इस बार उसकी मौत पक्की है। वीटा रात को घर आती है जहाँ वो थोड़ी सी वार्म अप करती है, पर वो सच में बहुत ही ज्यादा कमजोर थी। जो देख वासु कहता है कि तेरे से तो नहीं होगा और कैप्टन तो तुझे निकाल ही देगा। तो अगली सुबह वीटा पहुंच जाती है ट्रेनिंग करने के लिए, जहाँ आधा राउंड मारकर ही वो तो थक जाती है। तो कैप्टन उसे बहुत सारे एक्सरसाइज कराने लग जाता है, पर वीटा तो कुछ ही मिनट में थक जा रही थी। तो कैप्टन उसे ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन वाले खाना खाने के लिए कहता है ताकि थोड़ी मसल स्ट्रेंथ बढ़ा सके। वीटा उसे अपनी पुलिस एकेडमी वाली रिपोर्ट दिखाती है और बताती है कि मैंने हर महीने अपने फिजिकल परफॉर्मेंस का एक परसेंट बढ़ाया है।
तो कैप्टन उसे टॉन्ट मारते हुए कहता है कि अगर तुम इसी तरह से इंप्रूव करती रही तो तुम्हें दो तीन साल लग जाएंगे पूरी तरह से फिजिकली फिट होने के लिए, इसीलिए अपने दिमाग के साथ साथ अपने बॉडी को भी चलाओ। तभी यहाँ पर मिंग आ जाती है। कैप्टन मिंग से वीटा को ट्रेन कराने के लिए कहता है। ट्रेनिंग के बाद वीटा प्रोटीन वाला खाना खा रही थी, तभी उसे चीफ का कॉल आता है जो उसे एज ए बॉडीगार्ड सेन और उसकी बहन शिन के प्रोटेक्शन के लिए बुलाते हैं। अब सेन ने तो अपनी पहुंच का इस्तेमाल करते हुए वीटा को अपना बॉडीगार्ड बनाया था, क्योंकि वो तो वीटा पे चांस मारना चाहता था। अब सेन साढ़े चार मिनट तक पानी के अंदर रह सकता था, जो देख तो वीटा सच में उससे इम्प्रेस हो गई थी, क्योंकि वो काफी ज्यादा फिजिकली फिट था, इसीलिए वो उससे उसका डाइट प्लान पूछ लेती है। अब सन उसके साथ फ्लर्ट कर ही रहा था, तभी उसकी फ्रेंड शिन आ जाती है जो वीटा से कहती कि इसकी प्रोटेक्शन की कोई जरूरत नहीं है, तो मेरे साथ चलो। ये कहकर वो उसे अपने साथ ले जाती है। इधर उयन को फील हो रहा था कि कोई तो उस पर नजर रख रहा है, तो कैप्टन उयन का स्टेटमेंट लेने के बाद उसे अपने ऑफिसर से कहकर शॉप तक पहुंचाने के लिए भेज देता है। सुबह से उसे ऑफिस में वीटा नहीं दिखी थी, इसलिए वो ऑफिसर डा से उसके बारे में पूछता है। तो डा बताता है कि चीफ ने उसे बॉडीगार्ड की ड्यूटी दी है मिस्टर सेन और मिस शिन की, जिसके बारे में कैप्टन को तो पता ही नहीं था। इधर वासु पहुंच चुका था उयन से मिलने के लिए, पर उयन तो अभी तक पहुंची ही नहीं थी। तो वासु उयन के फ्रेंड से वो कब आएगी इस बारे में पूछने लग जाता है। थोड़ी देर में उयन पहुंचती है एक लड़के के साथ, तो उयन इस लड़की का इंट्रो कराने ही जा रही थी, पर वासु समझ लेता है कि वो उसका बॉयफ्रेंड है, इसलिए अपना भाई तो बड़ा सैड हो जाता है। पर जैसे ही उयन बताती कि ये मेरा छोटा भाई है, वासु के चेहरे पर तो बहुत बड़ी स्माइल आ जाती है। तो वासु बहुत खुश होकर अपने लिए कुछ स्नैक्स लेने के लिए जाता है। वहीं शिन वीटा के साथ बहुत सी बातें करने लग जाती है, उसे अपनी फैमिली के बारे में बताती है और वीटा से भी उसकी फैमिली के बारे में पूछती है। तो वीटा बताती है कि वो अपने भाई के साथ रहती है जो उसका बहुत अच्छी तरह से ख्याल रखता है। शिन कहती तुम बहुत लकी हो, तुम्हें चाहने वाले तुम्हारे साथ रहते हैं। वहीं हमें पता चलता है कि शिन के डैड ने अपनी जान ले ली थी जब शिन काफी छोटी थी, जिसके बाद शिन अपने अंकल की फैमिली के साथ ही रहती थी, यानी कि सेन उसके अंकल का बेटा है। इधर उयन वासु को बहुत सारे स्नैक्स पैक कर देती है और उसे दो दिन बाद अपने बर्थडे पर भी इन्वाइट करती है। वासु तो बहुत एक्साइटेड होता है उसके बर्थडे में आने के लिए, क्योंकि हमारे वासु का दिल उयन पे आ गया था। वीटा शाम को वासु को बताती है कि आज उसकी बॉडीगार्ड की ड्यूटी थी। शिन और सेन का नाम सुनकर वासु उसे उनसे दूर रहने के लिए कहता है, क्योंकि उनकी फैमिली बहुत ज्यादा पावरफुल है। तभी उसे कैप्टन का कॉल आता है जो उसे कल से बॉडीगार्ड का काम बंद करके ऑफिस आने के लिए कहता है। वीटा बताती है कि चीफ ने मुझे ऑर्डर दिया है। तो कैप्टन कहता है कि तुम मेरी हो, मेरा मतलब तुम मेरी टीम में हो और मैं तुम्हारा कैप्टन हूँ, इसलिए तुम्हें सिर्फ मेरे ऑर्डर्स मानने हैं। तो अगले दिन कैप्टन के कहने पर डा और मिंग बॉडीगार्ड बन के चले जाते हैं, जिससे सेन भाई साहब का प्लान का तो चौपट हो जाता है। इधर कैप्टन पाँच साल पहले लूगर वाले केस की फाइल को देखता है, तभी उसे चीफ बुलाते हैं और बॉडीगार्ड एक्सचेंज करने के बारे में पूछते हैं। तो कैप्टन कहता है कि मिस्टर सेन आपके काफी खास हैं, तो उनकी प्रोटेक्शन के लिए हमें हमारे बेस्ट सोल्जर्स को भेजना चाहिए, इसलिए मैंने अपनी टीम से बेस्ट ऑफिसर्स भेजे हैं। जो सुन चीफ कुछ नहीं कहता। जिसके बाद कैप्टन वीटा को बात करने के लिए बुलाता है, क्योंकि अब वो उसका वर्क कैपेबिलिटी टेस्ट करना चाहता था। इधर वियान अपने शॉप में स्नैक्स बना रही थी, तभी उसे किसी के आने की आहट सुनाई देती है, इसलिए वो एक चाकू उठा लेती है, पर वो तो वासु था जिसके परफ्यूम से वो उसे पहचान लेती है।
तो उयन उससे पूछती कि तुम्हें इस रास्ते के बारे में कैसे पता? वासु कहता है मुझे तुम्हारे भाई ने बुलाया था क्योंकि वो मुझे तुम्हारे हाथ के बने स्नैक्स ट्राई करवाना चाहता था। तो उयन काफी खुश होकर स्नैक्स बनाने लग जाती है। वासु कहता है कि मैं भी तुम्हारी हेल्प करूंगा, जो सुन उयन भी काफी खुश होती है और अब उसे भी वासु के साथ बहुत ही अच्छा लग रहा था। देन वो अपने रूम में कुछ ढूंढने के लिए आती है, जहाँ वो अपना रूम थोड़ा बिखरा हुआ पाती है। तो वो तुरंत कैप्टन को कॉल करती है और बताती है कि कोई उसके घर में घुसा था। तो कैप्टन वीटा को इस केस को सॉल्व करने का मौका देता है और उसे अपने साथ उयन के शॉप ले आता है। वीटा पूरे रूम को एनालाइज करती है, कोई भी चीज यहाँ से गायब नहीं थी, पर वो समझ जाती कि ये किसका काम था। तो वो अपने भाई को शाम तक उयन का ध्यान रखने के लिए कहकर चली जाती है। तो उयन वासु को पहले सॉरी एंड थैंक यू कहती है, उसे शाम तक परेशानी होगी उसका ख्याल रखने में। पर वासु कहता है कि मैं तो उल्टा बहुत खुश हूँ तुमसे मिलकर, क्योंकि आज तक मैं तुम जैसी लड़की से नहीं मिला जो अपने से पहले दूसरों के बारे में सोचती है। तो इसके बाद वासु उयन के रूम में आता है, जहाँ पीछे के रास्ते से ऑलरेडी वीटा और कैप्टन आए हुए थे। तो वीटा कहती है कि इस तरह से तुम लड़की का दिल जीतना चाहते थे। सीन कट होता है, तीनों गार्डन में बैठे थे। वीटा बताती कि जो उयन के रूम में आया था वो तुम ही थे ना, क्योंकि उसे वासु का रुमाल वहाँ पर मिल गया था। तो वासु उसे सच बता देता है कि वो उयन के लिए क्या गिफ्ट ले इस बारे में सोच रहा था, इसलिए वो उससे मिलने आया था। यहाँ पर उयन नहीं थी। तब उसके भाई ने कॉल करके बताया था कि उयन के कपड़े बाहर थे, इसलिए वो उयन को इस बारे में बता दे क्योंकि अभी बारिश होने वाली थी। अब उयन तो यहाँ पर थी नहीं और बारिश भी आने वाली थी। उयन के कपड़े नीचे गिर गए थे, इसलिए वासु पेड़ से चढ़कर उसके बैल्कनी में कपड़े रख देता है। तो वो बैल्कनी से ही उसके रूम में चला गया था। उयन के लिए वो क्या बर्थडे गिफ्ट ले सकता है ये जानने के लिए। वो देख ही रहा था कि तभी उसे उयन के आने की आवाज सुनाई दी, इसीलिए वहाँ से भागने के चक्कर में कुछ फर्नीचर्स वगैरह गिर गए थे और उसने ये बात उसे बताई नहीं थी क्योंकि उसे डर था कि कहीं उयन उसे कोई परवर्ट ना समझ ले। तभी उयन वहाँ पर आ जाती है कहती है कि मैं तुम्हें परवर्ट क्यों समझूंगी, तुम तो मेरे लिए ही गिफ्ट ढूंढ रहे थे। वासु पूछता है क्या तुम सच में मुझसे नाराज नहीं हो? उयन कहती बिल्कुल नहीं, उल्टा मैं तो बहुत खुश हूँ कि कोई मेरे बारे में इतना सोचता है। तो कैप्टन उन दोनों को बात करता हुआ छोड़कर वीटा को लेकर बाहर आ जाता है, जहाँ वो उसके ऑब्जर्वेशन की और एनालाइजिंग स्किल्स का तारीफ करता है। पर ये भी कहता है कि तुम तो अपने भाई को जानती ही थी, इसलिए ये तुम्हारे लिए आसान था, पर तुम हर क्रिमिनल को तो नहीं जान सकती हो ना, इसलिए अकेले कोई भी इन्वेस्टिगेशन करने मत जाना। तो वीटा कहती है कि वो अब से उसका हर ऑर्डर मानेगी। तो कैप्टन उसे कल सुबह ट्रेनिंग ग्राउंड आने के लिए कहता है। अब वीटा तो बहुत ज्यादा खुश होती कि फाइनली कैप्टन ने उसे अपने टीम में एक्सेप्ट कर लिया और वीटा को कल सुबह ट्रेनिंग ग्राउंड पे आने के लिए कहकर चला जाता है, जहाँ पर नागा गैंग का एक बंदा उस पर अटैक करता है, मगर कैप्टन भी उससे अच्छी खासी फाइटिंग करता है, लेकिन वो बंदा कैप्टन की आंखों में कुछ डालकर भाग जाता है। तो वो एक फैक्ट्री के अंदर आता है, जहाँ पर उसी के गैंग मेंबर्स उसे मार डालते हैं क्योंकि उसे कैप्टन को मारने के लिए भेजा गया था, जो ये नहीं कर पाया, इसलिए लुगर ने इसे मारने का ऑर्डर दिया। थोड़ी देर में कैप्टन भी यहाँ पर पहुंच जाता है क्योंकि फाइटिंग के वक्त उसने इसके कपड़ों पर ट्रैकर लगा दिया था, लेकिन यहाँ से गैंग वाले भाग चुके थे। जिसके बाद कैप्टन फिर से मिस्टर एग का इंट्रोगेशन करने के लिए आता है, जहाँ उसे बताता है कि लुगर ने तुम्हारे भाई को मरवा दिया। तो हमें पता चलता है कि जिस बंदे को उन्होंने मारा था वह इस मिस्टर एग का भाई था। तो कैप्टन अब लुगर से बदला लेने के लिए मिस्टर एग को उसका साथ देने के लिए कहता है, पर वो तो नहीं मानता। इधर वीटा शिन के लिए कुछ स्नैक्स लेने के लिए आई थी क्योंकि ये दोनों अच्छे दोस्त बन गए थे, पर तभी कैप्टन उसे कॉल करके एक मर्डर केस के बारे में बताता है और उसे वहाँ आने के लिए एड्रेस सेंड करता है और वो एड्रेस था शिन के अपार्टमेंट का, जो देख वीटा एकदम शॉक्ड हो जाती है। थोड़ी देर में वीटा अपार्टमेंट में पहुंचती है जहाँ शिन की लाश पड़ी हुई थी, उस पर किसी ने बार बार चाकू से हमला करके मार डाला था। वीटा अंदर से काफी ज्यादा सैड थी, पर वो अपने इमोशंस बाहर नहीं ला पाती। अब सेन ने सबसे पहले शिन की लाश देखी थी जो अब भी सदमे में था।
तो वीटा उससे पूछताछ करने के लिए आती है, जहाँ सेन उसे बताता है कि कल रात दस बजे उसे शिन का मैसेज आया था, जिसमें उसने लिखा था कि कोई उसके जान के पीछे पड़ा हुआ है। पर जब सेन ने उसका मैसेज नहीं देखा था, उसने सुबह पाँच बजे ये मैसेज देखा तो वो जल्दी से यहाँ पर आ गया और तब तक शिन की मौत हो चुकी थी। पर जिसने भी इसे मारा था, उसने मर्डर स्पॉट को बहुत ही अच्छी तरह से साफ़ कर दिया था और डेड बॉडी को सफ़ेद कपड़ों में ढक दिया था। तो बाकी ऑफिसर्स हर जगह सबूत इकट्ठा करने लग जाते हैं। वहीं कैप्टन और वीटा उसके बेडरूम में चेक करने आते हैं, जहाँ उसके कपड़ों के वार्डरोब से लड़कों के कपड़े और परफ्यूम मिलते हैं, जिससे इन दोनों को लगता है कि शायद वीटा का कोई सीक्रेट लवर होगा, क्योंकि वीटा के रिलेशनशिप के बारे में किसी को भी नहीं पता था। तो सारे एविडेंस इकट्ठा करने के बाद वो सभी एक एक करके शिन के फैमिली मेंबर्स के बारे में पता करते हैं, जिसमें उन्हें पता चलता है कि शिन के मॉम डैड की जान बचपन में ही चली गई थी, जिसके बाद शिन को उसके अंकल ने अडॉप्ट कर लिया, जो उसकी काफ़ी ज़्यादा केयर भी करते हैं। अब शिन के अंकल के चार बच्चे थे, जिसमें सबसे छोटा था सेन और शिन सबसे ज़्यादा क्लोज सेन के ही थी, और बाकी के तीनों भाई बहन शिन को पसंद नहीं करते थे। तो एक एक करके उन तीनों भाई बहनों को उनके फैमिली वालों से पूछताछ किया जाता है, जिनमें कोई कहता है कि शिन अपने उसी सीक्रेट लवर के साथ मिलकर हमारी प्रॉपर्टी हड़पना चाहती थी, जिसकी वो प्लान कर रही थी। तो कोई कहता है कि शिन तो काफ़ी अच्छी लड़की थी, मे बी उसके उसी सीक्रेट लवर के कहने पर वो हमारे फैमिली के अगेंस्ट प्लान कर रही थी। तो कोई कहता है कि वो हमारे डैड के लिए अनग्रेटफुल थी, हमारे डैड ने बचपन से उसका इतनी अच्छी तरह से ख्याल रखा, पर उसने हमारे डैड के बारे में कभी नहीं सोचा। इस तरह से सबकी स्टेटमेंट लेने के बाद भी उन्हें किसी के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिलता। वीटा बहुत ही ज़्यादा सैड थी अपने दोस्त को खोकर, इसलिए कैप्टन उसे अपने इमोशंस को बाहर निकालने के लिए कहता है। तो वीटा बहुत ज़्यादा रोती है, तो कैप्टन उसे कंसोल करता है। मिंग शिन की सोशल मीडिया प्रोफाइल्स को चेक कर रही थी, जिसमें से एक में उसे शिन के एक्स बॉयफ्रेंड का पता चल जाता है और वो और कोई नहीं बल्कि वीटा का भाई वासु होता है, जो देख वीटा शॉक्ड होती है। वहीं हमें तीन साल पहले का फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जब वासु और शिन डेट कर रहे थे, दोनों साथ में लिव इन में भी रहने लगे थे, पर उस टाइम वासु के पास स्टेबल जॉब नहीं थी, इसीलिए उसके पास ज़्यादा पैसे भी नहीं होते थे, मगर तब शिन उसे सपोर्ट करती थी। Coming back to present, Vasu को इंटरोगेशन के लिए बुलाया जाता है, जहां वीटा ही उसे इंटरोगेट करने जाती है। पहले वासु उसे सॉरी कहता है इस बारे में ना बताने के लिए, पर फिर उसे बताता है कि वो दोनों तीन साल पहले डेट कर रहे थे, जब दोनों यूएस में रहते थे, पर तब क्योंकि वासु के पास फाइनेंशियल बैकअप नहीं था, इसलिए शिन को उसके साथ अपना फ्यूचर नहीं दिखाई देता था और यही रीजन था उनके ब्रेकअप का, जिसके बाद से वो शिन से कभी नहीं मिला था। पर मिंग को कुछ सबूत मिले थे कि दोनों थाईलैंड वापस आने के बाद सेम नाइट क्लब को अटेंड करते थे, तो उन्हें डाउट होता है कि हो सकता है दोनों नाइट क्लब में मिले होंगे। वीटा के लिए ये थोड़ा ज्यादा पर्सनल हो जाएगा, इसलिए कैप्टन उसे इस केस से बाहर रहने के लिए कहता है और मिंग और डा से नाइट क्लब जाकर पता करने के लिए भेजता है कि वहाँ पर दोनों मिले थे या नहीं। वीटा सुबह से कुछ खाए बिना काफी सैड बैठी हुई थी। कैप्टन उसे खाना देने के लिए आता है, पर वीटा अभी अकेले रहना चाहती थी, इसीलिए कैप्टन वापस चला जाता है। इधर मिंग, डा और निक क्लब में जाने के लिए शॉपिंग करने आए थे, जहाँ मिंग तो काफी शॉर्ट ड्रेस खरीदती है, जिसे पहनकर वो नाइट क्लब में आ जाती है। डा तो मिंग को देखता ही रह गया था क्योंकि वो काफी ज्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी। मिंग अंदर जाकर अपने फोन से कुछ फोटोज वगैरह खींच रही थी, जिसे ऐसा करता हुआ बॉडीगार्ड देख लेते हैं। अब इस नाइट क्लब में काफी इलीगल काम भी होते थे, इसलिए बॉडीगार्ड तो उसका फोन छीनने के लिए आ जाता है, पर तभी वहाँ पर एक वेट्रेस आ जाती है जो उस बॉडीगार्ड के ड्रेस पर वाइन वगैरह गिराकर उसे भगा देती है। पर वो वेट्रेस तो वीटा होती है, जो मिंग को यहाँ से जल्दी निकलने के लिए कहती है क्योंकि उसने सारे सबूत ले लिए हैं। तो वीटा मिंग को खींचकर वॉशरूम ले जाती है, जहाँ उसे सब बताती है कि वो वेट्रेस बनकर यहाँ पर आई थी और उसने चालाकी से सीसीटीवी रूम से सारे फुटेज वगैरह कॉपी कर लिए हैं। दोनों जैसे ही वॉशरूम से बाहर आते हैं, बहुत से बॉडीगार्ड्स उन्हें पकड़ लेते हैं, क्योंकि उन्हें इन दोनों पर अब डाउट हो गया था और जो इस नाइट क्लब का ओनर था, उसने इन दोनों को अपने पास लाने का ऑर्डर दिया था। पर ये दोनों उन सबको चकमा देकर पीछे के रास्ते से बाहर आ जाते हैं, लेकिन वहाँ तो और भी सारे गुंडे आ जाते हैं, जो उस क्लब के ओनर के लिए काम करते थे। अब ये दोनों उन सब का मुकाबला नहीं कर पाती, लेकिन तभी यहाँ पर कैप्टन की एंट्री होती है, जो सबकी धूल चटाने लग जाते हैं। थोड़ी देर में बाकी ऑफिसर्स भी आ जाते हैं, जो इन सबको अरेस्ट कर लेते हैं। वीटा को कैप्टन से बहुत ज़्यादा डांट मिलती है, क्योंकि वो फिर से ऑर्डर के खिलाफ गई थी और उसने अपनी और मिंग की जान खतरे में डाली। वीटा उसके लिए सॉरी कहती है, पर बताती है कि उसे अपने भाई को बेगुनाह साबित करने के लिए सबूत ढूंढना था, इसलिए वो वहाँ चली गई थी। तो वीटा उसे पेन ड्राइव देती है और बताती है कि इसमें सारे वो फुटेजेस हैं, पर इसमें से एक भी फुटेज में वासु शिन से नहीं मिला था। कैप्टन कहता है कि हमें पता है कि तुम्हारा भाई बेगुनाह है, क्योंकि वासु के हाथ में जो हार्ट बीट मेजरिंग डिवाइस थी, उससे हमें पता चल चुका है कि शिन की मौत जिस टाइम के बीच हुई, उस टाइम वासु का हार्ट बीट नॉर्मल था और वो सो रहा था। तो कैप्टन इस बार वीटा के एक्शन से थोड़ा डिसअपॉइंटेड होता है। मिंग भी उसे एडवाइस करती कि वो काम के बीच में अपने इमोशंस को ना लाए और कैप्टन ने जो भरोसा उस पर दिखाया है, उसे टूटने ना दे। तो वीटा इस बार में बैठकर सोच रही होती है। तभी वो अपने टेबल पर एक पेपर बैग नोटिस करती है, जिसमें खाना रखा हुआ था और उसे कैप्टन ने ही उसके टेबल पर रखा था, क्योंकि वो कल से बहुत ही ज़्यादा सैड थी, इसलिए कैप्टन को उसके खाने की फ़िक्र थी। तो वीटा खाना खाकर घर वापस आ जाती है, जहाँ वासु को भी रिलीज़ कर दिया गया था। तो वीटा वासु से पूछती है कि क्या वो अभी शिन को लाइक करता था? तो वासु कहता है कि वो मूव ऑन कर चुका है, इसलिए तुम्हें मेरी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगली सुबह वीटा कैप्टन के लिए सैंडविच बनाकर ले जाती है और उसे सॉरी कहती है कल की हरकत के लिए और वासु के केस में उसकी हेल्प करने के लिए थैंक यू कहती है। तो कैप्टन काफ़ी हैप्पी होकर सैंडविच खाता है, जिसके बाद फिर से इनकी इन्वेस्टिगेशन चालू हो जाती है कि आखिर शिन को किसने मारा होगा। इन्वेस्टिगेट करने पर इन्हें पता चलता है कि शिन हर महीने सॉन्ग नाम के एक बिजनेसमैन से मिलने के लिए उसके रिसोर्ट जाया करती थी, जहां उनके बीच काफ़ी सारे पैसों का ट्रांजेक्शन भी होता था। शिन बहुत से पैसे इन्वेस्ट करती थी उस पर, तो शायद जोंग के साथ इसका कोई ना कोई लिंक तो ज़रूर था। वीटा बताती है कि कल सॉन्ग ने अपने रिसोर्ट में एक जेम ऑक्शन रखा है, जिसे बहुत से बड़े बड़े लोग अटेंड करने वाले हैं। तो मिंग डिस्गाइज में वहाँ जाने का आइडिया देती है, पर उस ऑक्शन में सिर्फ़ कपल को एंट्री था, इसलिए कैप्टन वीटा को अपना पार्टनर बनकर चलने के लिए कहता है। इधर सेन के फैमिली में प्रॉपर्टी को लेकर और कंपनी के वारिस को लेकर बहुत सारी बहस होती रहती है, पर सेन इन सब मामलों में नहीं पड़ता। इधर कैप्टन कल रात ही रिसोर्ट पहुँच गया था और सुबह वो वीटा को कॉल करके रिसोर्ट बुलाता है, जहाँ वीटा उसे रात को यहाँ आने का रीजन पूछती है। तो कैप्टन उसे बताता है कि यहाँ के बारे में अच्छे से पता करने के लिए वो रात को ही आ गया था। तो कैप्टन ने यहाँ पर अपनी और वीटा के लिए फेक आईडी बना ली थी और अपना बिज़नेस बैकग्राउंड भी फेक कर लिया था और इंटरनेट पर भी अपने बारे में सब कुछ फेक डाल दिया था, ताकि अगर कोई उसके बारे में इन्वेस्टिगेट करे तो उनका बैकग्राउंड क्लियर हो। तो यहाँ पर वो वीटा को मिस्टर छाई से मिलवाता है, जो कि सेन के बड़ी बहन का पति था और इस ऑक्शन को भी वो लीड कर रहा था। कैप्टन बताता है कि उसने सब कुछ पता लगा लिया है कि मिस्टर छाई यहाँ पर ऑक्शन के बहाने मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा था और जो पैसे अभी उसके पास है वो सारे पैसे शिन के थे, जो किसी तरह से अब छाई के पास आ गया था। और क्योंकि मिस्टर छाई के पास उन पैसों का कोई हिसाब नहीं था, इसीलिए वो उस ब्लैक मनी को व्हाइट करने के लिए आया था। इसीलिए वीटा और कैप्टन मिस्टर छाई के बारे में पता लगाने लग जाते हैं। अंदर जाते हुए वीटा की टक्कर एक लड़की से होती है, जिससे वो गिरने वाली होती है, पर कैप्टन उसे बचा लेता है। पर वो लड़की तो कैप्टन की एक्स गर्लफ्रेंड निकलती है, पर कैप्टन उसे अवॉइड करके निकल जाता है। पर वीटा तो अब भी उसे उसी लड़की के बारे में पूछे जा रही थी। तो कैप्टन उसे बताता है कि वो मेरी हाई स्कूल की फ्रेंड थी, जिसने अचानक मुझे एक दिन डेट करने के लिए कहा तो मैं उसे एक दिन डेट करने के लिए मान गया, पर फिर तो वो मेरे पीछे ही पड़ गई थी, इसलिए मैंने उसे अपना पीछा छुड़ा लिया। तो अब काम की बात पर आते हुए कैप्टन कहता है कि यहाँ पर तुम्हारा नाम निशा है और मेरा नाम वेन है, और क्योंकि हम दोनों यहाँ पर कपल हैं इसलिए तुम्हें मुझे प्यार से बुलाने की प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। देन वो लोग अपना प्लान बना ही रहे थे, तभी उनके दरवाजे की घंटी बजती है, जहाँ मिस्टर छाई उन्हें ऑक्शन का इन्विटेशन कार्ड देने आया था, पर असल में तो उसे इन दोनों पर डाउट हो गया था। तभी वीटा बाथरूम पहनकर बाहर आती है और प्यार से वेन का नाम लेकर पूछती कि कौन आया है। देन मिस्टर छाई को हाई कहकर वो अंदर चली जाती है। देन मिस्टर छाई भी चला जाता है। तो वीटा बाहर आकर पूछती कि कैसी रही मेरी परफॉर्मेंस। कैप्टन कहता है कि बहुत अच्छी थी, लेकिन इधर छाई को अभी भी डाउट था कि उसने कैप्टन को पहले तो कहीं देखा है, इसीलिए उसने अपने आदमियों को इनके बारे में इन्वेस्टिगेट करने के लिए कहा था, पर इन्होंने तो अपना फेक इन्फो हर जगह डाल रखा था, जिस वजह से मिस्टर छाई के बंदों को कैप्टन और वीटा का बैकग्राउंड क्लीन मिलता है। पर फिर भी मिस्टर चाय को कहीं ना कहीं अब भी डाउट था। वहीं इधर मिंग और दूसरे ऑफिसर्स सैन के फैमिली मेंबर्स को इंटरोगेशन में बिजी रखते हैं। पर इधर वीटा जब मिंग से बात करते हुए वॉक पे निकली थी तभी उसे मिस्टर चाय मिल जाता है। तो आदत से मजबूर वीटा मिस्टर चाय को बहुत से सवाल करने लग जाती है, जिस बीच वो शिन की मौत की बात छेड़ देती है। फिर धीरे धीरे शिन के बारे में ही उससे पूछने लग गई थी। दुख हुआ उसके बारे में जानकर। वैसे आप उससे आखिरी बार कब मिले थे? जो सब सुन मिस्टर चाय उससे पूछते हैं कि आप मुझसे उस बारे में क्यों पूछ रही हैं, कहीं आप मुझे इंटरोगेट तो नहीं कर रही हैं। जो सुन वीटा थोड़ी सी नर्वस दिखती है। कैप्टन आकर सिचुएशन को संभाल लेता है, जिसके बाद रूम में आकर वीटा को थोड़ा लेक्चर सुनाता है क्योंकि उसके इस हरकत से छाई ने उस पर डाउट करना शुरू कर दिया होगा। अगली सुबह अचानक कैप्टन जॉगिंग पे जा रहा है कहकर निकलता है। वीटा को उस पर डाउट होता है तो वो भी उसके पीछे जाती है। इधर सेन वीटा से ऑफिस मिलने के लिए आया था तो मिंग उसे बता देती कि वीटा कैप्टन के साथ दो तीन दिन के लिए बाहर गई है, जो सुन सेन वापस चला जाता है। इधर कैप्टन आया था अपनी ग्रैंडमा से मिलने के लिए क्योंकि उनकी तबीयत खराब थी, तो वीटा भी उसे छुपकर फॉलो करते हुए पहुंच गई थी, जिसे कैप्टन देख लेता है तो वो बाहर आ जाती है। ग्रैंडमा तो उसे कैप्टन की गर्लफ्रेंड समझ लेती है, इसीलिए वो उसकी खातिरदारी करने के लिए उसे अंदर ले आती है। वीटा को अब समझ आ गया था कि कैप्टन बस अपनी ग्रैंडमा से ही मिलने आया था, इसीलिए वो वापस जा रही थी, पर ग्रैंडमा उसे जाने से रोक लेती है क्योंकि उन्होंने वीता को तो अपनी बहू ही मान लिया था। तो वीता उन्हें क्लेरिफाई करती है कि मैं इनकी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ, मैं बस इनकी जूनियर ऑफिसर हूँ। पर ग्रैंडमा तो उन दोनों को आज यहीं पर रुकने के लिए कहती है, तो वीटा भी उनके काम में हेल्प करने लगती है। तो हमें यहाँ पर पता चलता है कि ग्रैंडमा एक ऑर्फनेज चलाती थी और कैप्टन भी एक अनाथ था। यहाँ पर आकर उनकी दोस्ती हुई ग्रैंडमा के पोते से और वो था इंस्पेक्टर बार्डिन। कैप्टन के लिए ग्रैंडमा ही उनकी फैमिली है, इसीलिए वो हमेशा उनसे मिलने के लिए आया करता है। वीता ग्रैंडमा के साथ बादिन के रूम आती है, जहाँ उसे बार्डिन की एक डायरी मिलती है। तभी कैप्टन यहाँ पर आता है, उनसे कहता है तुम बिना पूछे इस रूम में कैसे आ सकती हो। वीता बताती है कि ग्रैंडमा के साथ साफ सफाई करने आई थी, तो कैप्टन उसे और कुछ नहीं कहता। इधर मिंगोत्ता शिन के मर्डर के दिन छाई के ट्रैवल हिस्ट्री को पता करते हैं, जिससे उन्हें पता चलता है कि छाई शहर में आया तो था। इधर वीता कैप्टन से कहती है कि अब से वीटा बादिन के केस के बारे में उसे सवाल नहीं करेगी। तो कैप्टन उसे ऊपर सोने के लिए भेज देता है और वो खुद हॉल में सोफे पर सोता है। पर रात को उसे उसी स्पेशल मिशन की नाइटमेयर्स आते हैं जब बार्डिन की मौत हुई थी। कैप्टन काफी डर के बड़बड़ा रहा था, जिसकी आवाज सुन वीटा उसके पास आती है।
और उसे शांत करने लगती है। तो कैप्टन उसका हाथ पकड़कर ही सो जाता है। अगली सुबह कैप्टन बार्डन के मेमोरियल पर जाता है, क्योंकि आज उसकी डेथ एनिवर्सरी थी, जहाँ पर वो वीटा को बार्डन के बारे में सब कुछ बता देता है। लेकिन हम देखते हैं कि यहाँ पर भी कोई उन पर नज़र रखे हुए था। इधर वासु उयान के शॉप पर जाता है उसके बर्थडे पर ना आने के लिए सॉरी कहने के लिए, पर उयान उसके नहीं आने पर बहुत ज़्यादा सैड थी, क्योंकि उयान भी वासु को लाइक करने लगी थी, पर उसे लगा कि शायद वो वासु के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए वो थोड़ा अपसेट थी। इधर वीटा और कैप्टन वापस से रिसोर्ट में आ गए थे, जहाँ पर वीटा मिस्टर छाई को उलझा कर रखती है। दूसरी ओर कैप्टन ने मिस्टर छाई के रूम की चाबी निकाल ली थी, जिससे उसके रूम के अंदर जाकर वो उसका लैपटॉप चेक करने लगा था उसके फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड देखने के लिए, पर वो पासवर्ड क्रैक नहीं कर पा रहा था, तो वो अपनी टीम के ज़रिए लैपटॉप को हैक करवा लेता है, पर उन्हें भी पासवर्ड क्रैक करने में काफ़ी टाइम लग रहा था। इधर वीटा मिस्टर छाई को काफ़ी रोकने की कोशिश करती है, पर मिस्टर छाई काम का बहाना देकर रूम में आ ही जाता है, बट कैप्टन लकीली छुप जाता है। लेकिन छाई को डाउट हो जाता है कि उसके रूम में कोई तो है। लेकिन तभी घंटी बजती है, दरवाजे पर वीटा आती है, जो इंटरनेट से सिड्यूस करने के तरीके पढ़कर आई थी, तो वो छाई को डिस्ट्रैक्ट करती है। उस बीच कैप्टन को इशारा करके रूम से बाहर निकाल देती है, जिसके बाद वो भी छाई को बहाना देकर चली आती है। इधर रूम में आकर कैप्टन तो वीटा को देखता ही रह गया था, जिस तरह से वो चाय को सिड्यूस कर रही थी। इधर इंस्पेक्टर डा भी मिंग के करीब आने से तो शर्माने ही लग गया था, क्योंकि मिंग उसे पसंद जो आने लगी थी। इधर आज होटल में ऑक्शन होने वाला था, इसके लिए वीटा और कैप्टन तैयार होकर आते हैं, जहाँ कैप्टन तो वीटा को देखता ही रह गया था, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा प्रिटी लग रही थी। दोनों ऑक्शन में पहुँचते हैं, जहाँ दोनों की नज़रें छाई पर थी। दूसरी ओर इधर मिंग और टीम ने छाई के लैपटॉप का पासवर्ड डिक्रिप्ट कर लिया था, जिससे उन्हें छाई के सारे मनी लॉन्ड्रिंग ट्रांजेक्शन का डिटेल्स मिल गया था। इसलिए वो लोग तुरंत कैप्टन को कांटेक्ट करते हैं। कैप्टन और वीटा छाई को अरेस्ट कर ले आते हैं, जहाँ उसकी इंटरोगेशन के दौरान छाई बता देता है कि उसका शिन के साथ अफेयर था और वो शिन का साथ दे रहा था क्योंकि शिन को अपने मॉम डैड की मौत का बदला लेना था, क्योंकि उसके अंकल के प्रेशर की वजह से ही शिन के मॉम डैड ने अपनी जान दी थी। इसलिए शिन अपने अंकल से वो सब कुछ छीनना चाहती थी जो उसके डैड का था। इसलिए शिन छाई के साथ मिलकर कंपनी के पैसों का हेर फेर करती थी, पर छाई के उसके घर पहुँचने से पहले ही शिन को किसी ने मार दिया था, जिससे छाई बहुत ज़्यादा डर गया था। इसीलिए उसने शिन के रूम से अपना सारा सामान लेकर चला गया, पर जाने से पहले उसी ने शिन को सफ़ेद टॉवल से ढक दिया था। तभी डाकर कैप्टन को बताता है कि शिन के मर्डर केस में कोई सरेंडर करने के लिए आया है और वो थी छाई की ही वाइफ थी चुन, जिसे छाई के साथ शिन के अफेयर के बारे में पता था। इसीलिए गुस्से में उसने शिन को मार डाला। कैप्टन और वीटा उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन वीटा को एक डाउट आ जाता है, इसीलिए वो आधी रात को ही क्राइम सीन पर पहुँच जाती है, जहाँ पर पहले से ही कैप्टन आया हुआ था, जो वीटा को देखकर कहता है कि मुझे पता था तुम आओगी, पर तुम थोड़ा लेट हो गई। दोनों फिर से उस मर्डर सीन को एनालाइज करते हैं और सीचुन ने जिस तरह से बयान दिया था उसे विजुअलाइज करते हैं और उसी में सीचुन का झूठ पकड़ा जाता है। सीचुन ने जिस तरह से वार किया था उस हिसाब से शिन के बॉडी पर इतने गहरे जख्म नहीं होते, पर शिन के बॉडी पर बहुत ही गहरा जख्म था, जिससे ये दोनों समझ जाते हैं कि सीचुन किसी को बचाना चाहती है। तो दोनों क्राइम सीन से बाहर आते हैं, जहाँ वीटा को काफी ठंडी लग रही थी, तो कैप्टन उसे अपना शर्ट पहनाने जाता है, फिर वीटा उसे मना करके भागने ही लग जाती है और अपनी बॉडी गर्म कर लेती है। लेकिन कैप्टन फिर भी उसे अपना शर्ट पहनाता है और दोनों खूनी के बारे में डिस्कस करते हुए बाहर चले आते हैं। अगले दिन वो दोनों सीचुन को वापस से इंटरोगेट करते हैं, पर सीचुन तो बता ही नहीं रही थी, तो कैप्टन उसे डराने के लिए उसे कितनी बड़ी सजा हो सकती है ये बताने लग जाता है। तो सीचुन बता देती कि उसके डैड ने शिन को मारा है क्योंकि उसने अपने डैड को ही शिन के अपार्टमेंट से बाहर आते हुए देखा था।
जिसके बाद वो जब अंदर गई तो शिन अंदर मरी पड़ी थी, इसीलिए वो अपने डैड को बचाने के लिए सरेंडर करने आई थी।
तो
कैप्टन अपने ऑफिसर्स को सीचुन के डैड मिस्टर जियांग को अरेस्ट करके लाने के लिए कहते हैं।
लेकिन
वीटा को अभी डाउट था, इसीलिए वो शिन की बॉडी देखने के लिए कैप्टन के साथ मॉर्चुरी जाती है, जहाँ उसके चोट के निशान के डायरेक्शन को देखकर वो समझ जाती कि खूनी लेफ्टी था और उसके मरने के बाद उसके अपर बॉडी पर अटैक किया गया था। इधर मिंग डा एंड टीम मिस्टर जियांग को अरेस्ट करने के लिए पहुँच जाते हैं, जहाँ पर मिस्टर जियांग भी सरेंडर करने के लिए तैयार थे, पर तभी कैप्टन और वीटा आकर बताते हैं कि असली खूनी तो उनका बड़ा बेटा काय है, क्योंकि इस फैमिली में वही सिर्फ़ लेफ्टी था। तो अब इसके बाद पूरी कहानी सुनाई जाती है। शिन को काय के बहुत बड़े पैसों के घोटाले के बारे में पता चल गया था, जिससे वो उसे ब्लैकमेल कर रही थी और अपने अंकल यानी कि मिस्टर जियांग को उसके बारे में सब बताने की धमकी देती थी, जिससे मिस्टर जियांग उसे सीईओ की पोजीशन से निकाल देते।
जिस
तो इसी गुस्से में आकर काय ने शिन को मार दिया था, जिसमें उसका साथ दिया था उसकी वाइफ ने। पर उन दोनों को उसके अपार्टमेंट से बाहर जाते हुए मिस्टर जियांग ने देख लिया था जो शिन से मिलने के लिए आए थे। जैसे ही वो घर के अंदर आए, उन्हें शिन की लाश मिली। अब वो अपनी बेटी को कैसे खून की केस में फंसने दे सकते थे, इसीलिए उन्होंने शिन के फ़ोन से सेन को मैसेज किया, क्योंकि उन्हें पता था कि सेन पर कुछ भी हो जाए लेकिन डाउट नहीं आएगा, क्योंकि सेन ही शिन के सबसे करीब था। जिसके बाद उन्होंने घर की अच्छी तरह से साफ़ सफ़ाई कर दी और वहाँ से निकल गए। अब उन्हें जाते हुए देख लिया था सीचुन ने, जो आज अपने हस्बैंड को शिन के साथ रंगे हाथों पकड़ने के लिए आई थी। वो अंदर गई तो उसे शिन की लाश दिखी, जो देख वो डर के भाग आई और उसे लगा कि शिन को उसके डैड ने ही मारा है। उसका अपार्टमेंट काफ़ी सुनसान जगह पर था, वहाँ पर उसने कोई सिक्योरिटी कैमरा भी नहीं लगाए थे, इसीलिए कौन आया और कौन गया इसका कोई पता ही नहीं चला था।
प्लस
तो फाइनली काय और उसकी वाइफ को मर्डर के लिए जेल हो जाती है। वहीं मिस्टर छाई को सबूत के साथ छेड़छाड़ करने के लिए और मर्डर में उनका साथ देने के लिए जेल हो जाती है। छाई भी मनी लॉन्ड्रिंग के केस में अंदर चला जाता है। इस तरह से ये केस क्लोज हो जाता है। सन वीटा को थैंक यू कहने के लिए बाहर बुलाता है, जहाँ वो शिन को याद करके काफ़ी ज़्यादा सैड होता है। तो वीटा उसे गले लगाकर कंसोल करती है, जिन्हें ऊपर से कैप्टन देखता है। तो ये देखकर कैप्टन को तो बड़ी जेलसी होती है, जिसके बाद हमें मिंग को दिखाया जाता है, जो कैप्टन और वीटा की साथ वाली फ़ोटोज़ देख रही थी। तभी वहाँ पर डातन उसे इस बारे में पूछता है कि क्या तुम कैप्टन को लाइक करती हो, जो कब से उनकी फ़ोटो देखी जा रही हो, और पहले भी मैंने बहुत बार नोटिस किया है कैप्टन के लिए तुम्हारा बिहेवियर थोड़ा अलग है। तो मैं उससे पूछती है कि तुम तो कैप्टन के साथ बहुत टाइम रहे हो, तो तुम्हें तो पता ही होगा कि कैप्टन को किस टाइप की लड़की पसंद है। डा कहता है कि उनकी पसंदीदा टाइप की लड़की बनने से कुछ नहीं होगा, जस्ट बी योरसेल्फ, और अगर तुम कैप्टन को लाइक करती हो तो उन्हें जाकर डायरेक्टली बता दो। मिंग कहती पर उससे पहले मुझे कुछ प्रिपरेशन तो करनी पड़ेगी। डा कहता है उसकी कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि तुम ऐसे ही बहुत अच्छी हो जो हर किसी को पसंद आती हो। जो सुन मिंग उसके करीब आकर पूछती कि क्या सच में? डा तो शर्मा नहीं लग गया था, तो उससे दूर आकर कहता है कि अपने आप में कॉन्फिडेंस रखो और कैप्टन के लिए जो फील करती हो सही टाइम पर जाकर उन्हें बता दो। तो इसके बाद मिंग जब वीटा के साथ काम कर रही थी तब वो तो वीटा से पूछ ही लेती है कि वो कैप्टन के बारे में क्या सोचती है। वीटा बताती कि वो हमारे रिस्पेक्टेबल सीनियर हैं, पर थोड़े खड़ूस ज़रूर हैं। जो सुन मिंग तो उसे खुशी से गले लगा लेती है, क्योंकि उसे समझ आ गया था कि वीटा कैप्टन के लिए कुछ फील नहीं करती। तो इसके बाद वीटा घर के लिए निकल जाती है। तो वहीं मिंग कैप्टन को बात करने के लिए बुलाती है, जहाँ वो उससे पूछने ही जा रही थी कि क्या आपकी कोई गर्लफ्रेंड है, पर तभी कैप्टन एक कॉल पे बिजी हो जाता है। तो इसके बाद मिंग की तो हिम्मत ही नहीं हो पाती उससे पूछने की। तो कैप्टन वापस से ऑफ़िस में चला आता है, जहाँ उसे वीटा का बैग दिखता है, इसे वो लौटाने के लिए बाहर आता है, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही वीटा बाहर गई थी। वीटा थोड़ी देर में ऑफ़िस वापस आती है तो कैप्टन कहता है तुम स्नेल की तरह इतनी स्लो कैसे हो? वीटा कहती है मैं कहाँ स्लो हूँ, मेरा दिमाग तो बहुत अच्छे से चलता है। तो कैप्टन उससे कहता है कि मैं तुम्हें कुछ इंपॉर्टेंट पूछना चाहता हूँ। सीन कट होता है वीटा घर आती है, जहाँ वासु उसे उयन के लिए अपनी फीलिंग्स बताता है। तो वीता उसे कहती है कि तुम्हें अपनी फीलिंग्स उयन को बता देना चाहिए। वासु कहता है पर वो मुझसे थोड़ी अपसेट है। तो वीता कहती है कि वो अब तुम देख लो किस तरह से तुम उयन को इम्प्रेस कर सकते हो। तो वासु कहता है कि ये पहली बार है जब तुमने मुझे प्यार के बारे में कुछ एडवाइस दिया कि तुमने ऐसा कभी कुछ एक्सपीरियंस ही नहीं किया है, पर कहीं तुम किसी को लाइक तो नहीं करने लगी हो।
जब
जो सुन वीटा तो एकदम चुप हो जाती है। तो वासु कहता है कि क्या वो कैप्टन है और क्या वो भी तुम्हें लाइक करता है। वीता उसे बिना कोई जवाब दिए अपने रूम में चली जाती है, जहाँ वो थोड़ी देर पहले कैप्टन की बातों के बारे में याद कर रही थी, जहाँ कैप्टन ने तो बस उसे दो हफ्ते बाद होने वाले फिजिकल टेस्ट असेसमेंट के बारे में पूछा था कि वो इसके लिए तैयार है या नहीं, जहाँ वीता ने कहा था कि वो पूरी तरह से तैयार है।
ले
थोड़ी देर में कैप्टन का उससे मैसेज आता है गुड लक का, जिसे देखकर वीता भी खुश होती है तो उसे थैंक यू रिप्लाई करती है, जो देखकर कैप्टन भी खुश हो जाता है। अगले दिन वासु उयन के डेजर्ट शॉप में जाता है, जहाँ उयन से अकेले मिलने के लिए वो उयन के भाई के हेल्प से उयन का डेजर्ट क्लास ज्वाइन करता है। इधर वीता अपने ट्रेनिंग में लग जाती है, जिस दौरान कैप्टन उसके लिए हेल्दी फूड भेजता है, उसकी ट्रेनिंग में हेल्प करता है।
है।
ये सब देखकर ही मिंग समझ जाती है कि शायद कैप्टन वीता को लाइक करते हैं। इस तरह से फिजिकल टेस्ट का दिन आ जाता है, जहाँ वीता फाइटिंग मैच के दौरान कैप्टन के सिखाए हुए डिफेंस मोड के जरिए ओपोनेंट टीम के बंदे को हरा देती है और उसकी टीम को मैच जिता देती है, जिससे कैप्टन तो उसके लिए बहुत ज्यादा खुश होता है।
हैं।
और जिस तरह से कैप्टन ने वीता को देखा था उससे मिंग कंफर्म हो जाती है कैप्टन के दिल में वीता के लिए फीलिंग्स है। जिसके बाद मिंग वीता के साथ रेस्ट रूम में होती है, जहाँ उसे इस बारे में बताने ही जा रही थी कैप्टन तुझे लाइक करते हैं, पर उससे पहले ही मास्क पहने हुए तीन गुंडे आकर उन्हें किडनैप कर लेकर जाते हैं। जिसके बाद उन्हें होश आता है एक जंगल के बीच, जहाँ उनके हाथ पैर बंधे हुए थे। दोनों को समझ नहीं आ रहा था कि वो लोग कहाँ पर है और उन्हें यहाँ पर कौन लेकर आया है। वो एक दूसरे के हाथ पैर खोलने में हेल्प कर ही रहे थे कि तभी उन पर अटैक करने के लिए हैमर लेकर कुछ गुंडे आ जाते हैं, जो वीता को पकड़ लेते हैं और उसके सर पे हैमर मारने का धमकी देकर मिंग से उनके डिपार्टमेंट के सिस्टम का पासवर्ड मांगता है। तो मिंग और वीता अपनी चालाकी से उन्हें चकमा दे देती है।
है।
थोड़ी देर बाद कैप्टन वहाँ पर आता है तो हमें पता चलता है कि ये सब तो उन्हीं के ऑफिसर्स हैं और ये उनका ट्रेडिशनल तरीका है नए ऑफिसर्स का अपने टीम में स्वागत करने का। तो कैप्टन उन दोनों को कॉन्ग्रेचुलेट करता है और उनकी तारीफ भी करता है जिस तरह से उन्होंने सिचुएशन को हैंडल किया। जिसके बाद कैप्टन ऑफिस में बैठकर वीता के बारे में ही सोच रहा था, तभी उसे वासु कॉल करके घर बुलाता है, जहाँ वो तो कैप्टन से डायरेक्टली पूछता है कि आप वीता को लाइक करते हैं। कैप्टन हाँ कहता है। तो वासु पूछता है कि फिर आपने मेरी बहन को अपनी टीम में एक्सेप्ट क्यों किया, जबकि आपको पता है कि ये कितना खतरनाक हो सकता है उसके लिए। कैप्टन कहता है कि वीता में डेडिकेशन है और अपने मेहनत से यहाँ तक पहुंची है, इसलिए मैं उसके हर फैसले को सपोर्ट करता हूँ और तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं तो उसके साथ हूँ।
है।
इस तरह से इनकी दोस्ती हो जाती है। वासु कहता है मेरी बहन थोड़ी स्लो है, स्पेशली लव के मामले में, पर कुछ दिनों से मैंने उसमें चेंजेस देखे हैं, जैसे पहली बार उसने मुझे प्यार के लिए एडवाइस दिया तो शायद वो आपको लाइक करती होगी, पर मैं आपको इतना कंफर्म बता सकता हूँ कि उसे अभी तक इस बात का एहसास नहीं हुआ होगा। इसीलिए अगर आपको मेरी बहन को इम्प्रेस करना है तो एक्शन मोड में आना पड़ेगा, क्योंकि आपको तो पता ही कि वो सन मेरी बहन के पीछे पड़ा हुआ है। तो कैप्टन वासु को एक दिन डिनर पे इन्वाइट करता है वीता के बारे में और चीजें जानने के लिए। अगले दिन से ही कैप्टन वीता की केयर शुरू कर देता है। उसे अपने फ्रेंड के शादी का इन्विटेशन आता है जिसे वो रिसोर्ट में मिला था, तो उसने वीता को भी उसके साथ इन्वाइट किया था, इसलिए कैप्टन उसे साथ में शादी में चलने के लिए कहता है।
इधर वासु उयन के साथ अपनी मिसअंडरस्टैंडिंग दूर कर लेता है, लेकिन इधर जेल से मिस्टर एक भाग चुका था। इधर कैप्टन वीता के साथ शादी में जाने के लिए कपड़े खरीदने के लिए मॉल आता है। वहीं इधर वासु उयन से डेजर्ट बनाना सीखने आता है, जिस दौरान दोनों काफी क्लोज आते हैं। वहीं दोनों बहुत खुश भी थे, लेकिन इसके शॉप में मिस्टर एग आ गया था, जिसे लूगर ने बताया था कि तुम्हारे भाई को कैप्टन और वीता ने मारा है, इसीलिए एग उनसे बदला लेने के लिए यहाँ से वासु और उयन को किडनैप कर लेता है। वहीं इधर कैप्टन और वीता शादी में पहुंचते हैं, जहाँ वीता को देखकर कैप्टन तो देखता ही रह जाता है। इवन दोनों साथ में इतने अच्छे लग रहे थे कि एक अंकल ने तो उन्हें दूल्हा और दुल्हन समझ लिया था। तभी कैप्टन को एक से मैसेज आता है, जिसमें उसने उयन और वासु के हाथ पैर बंधे हुए फोटो भेजा था और उसे एक एड्रेस पर आने के लिए कहा था। तो वीता और कैप्टन तुरंत निकल जाते हैं और अपनी टीम को भी इन्फॉर्म कर देते हैं। इधर एग ने इन दोनों को शहर से बाहर एक खाली बिल्डिंग में लेकर आया था, जहाँ पर वो इन दोनों को काफी मारता है और वीता को कॉल करके इनकी चीखें सुनाता है। वासु उयन से कहता है कि पता नहीं हम जिंदा बच पाएंगे या नहीं, पर मैं तुम्हें डेट के लिए पूछना चाहता था, तो अगर हम लोग यहाँ से निकल गए तो क्या तुम मेरे साथ डेट पर चलोगी? इसके लिए उयन हाँ कहती है। तो थोड़ी देर में कैप्टन और वीता यहाँ पर पहुँच जाते हैं, जिस बीच किडनैपर ने अपने साथियों को भी बुला लिया था और वो खुद सामने के बिल्डिंग में चला गया था और स्नाइपर से एम लगा रहा था। पर इधर कैप्टन और वीता एक एक करके सबको मारने लग जाते हैं। इधर किडनैपर ने वासु को एक चेयर में बांध कर एम लगा रखा था। जैसे उसे वीता बचाने के लिए आती है तभी तीन गोली साथ में चलती है, जिसमें एक तो वीता के भाई के हाथ को छू कर निकल जाता है, दूसरी गोली मिस्टर एग को लगती है जिसे गोली मारी थी कैप्टन की टीम से मिस्टर हान ने, और तीसरी गोली लगी थी कैप्टन के हाथ में। तो वासु जाकर उयन को रेस्क्यू कर लाता है। इसके बाद सबकी मरहम पट्टी होती है। वासु उयन को लेकर घर चला जाता है। वहीं वीता को तो कैप्टन के हाथ की फिक्र हो रही थी, तो वो कैप्टन के केयर में बिजी होती है। अगले दिन एक और मर्डर केस सामने आता है, जिसे साइनाइड का जहर देकर मारा गया था और ये केस तीन साल पहले का एक सीरियल मर्डर केस की तरह था, जिसका प्राइम सस्पेक्ट था थाना नाम का एक लड़का, जो तीन साल पहले सुसाइड नोट लिखकर गायब हो गया था। अब ये सीरियल मर्डर केस था, इसलिए कैप्टन वीता को इससे बाहर रखना चाहता था। अब सेन इस लड़की से क्लब में एक बार मिला था, इसलिए उससे पूछताछ करने के लिए बुलाया जाता है, जहाँ सेन तो उसे साफ साफ कह देता है कि मैं तो इसे जानता ही नहीं हूँ, पर उस लड़की के पास सेन का नंबर मिला था, इसलिए सेन को सस्पेक्ट लिस्ट में रखा जाता है। तो कैप्टन वीता को सेन पर नजर रखने की ड्यूटी देता है और यही मौका तो सेन को चाहिए था वीता के साथ टाइम स्पेंड करने का, इसीलिए वो तो वीता को डेट के लिए ही पूछ लेता है। अब वीता कैप्टन से थोड़ा अपसेट थी उसे इस केस के इन्वेस्टिगेशन से बाहर रखने के लिए, इसीलिए वो सेन के साथ डेट के लिए मान जाती है, जिससे सेन तो बड़ा खुश होता है। वहीं कैप्टन तो सेन से बड़ा चिढ़ रहा था। तो ये लोग अपना इन्वेस्टिगेशन शुरू करते हैं, जहाँ थाना का नाम सुनते ही मिंग थोड़ा अनकंफर्टेबल हो जाती है, जो बात दा भी नोटिस करता है। इधर वासु तो उयन के साथ अपना फर्स्ट डेट काफी ज्यादा एंजॉय करता है। वहीं उयन को भी वासु का साथ बहुत ही अच्छा लग रहा था और आज तो वो बहुत ही ज्यादा खुश होती है। घर आकर वीता वासु को बताती है कि वो सेन के साथ तीन डेट पर जाने वाली है इसे एक्सपीरियंस करने के लिए। वासु पूछता है कि क्या कैप्टन के साथ तुम्हारा कोई झगड़ा हुआ? वीता कहती है नहीं तो। वासु पूछता है फिर क्या तुम उस सेन को पसंद करती हो? वीता कहती है सेन ने मुझे कहा कि वो मुझे लाइक करता है, तो उसे मैं डायरेक्टली मना कैसे कर सकती थी, इसीलिए डेट के लिए मान गई। और तुम ही तो कहते थे कि मैं प्यार व्यार के मामलों में बहुत स्लो हूँ, तो इससे मुझे कुछ एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा। तो वीता अपने भाई से टिप्स लेती है कि प्यार होने से कैसा फील होता है। तो वासु उसे बहुत सी बात बताता है, जिसमें से एक था कि जब भी आप उसके बारे में सोचते हो तो आपकी हार्ट बीट फास्ट हो जाती है। तो वीता को कैप्टन का गले लगाना याद आता है जब उसकी हार्ट बीट फास्ट हो गई थी। इधर कैप्टन भी वीता के बारे में ही सोच रहा था और उस सेन पे गुस्सा कर रहा था। अगले दिन सेन तो अपनी डेट को लेने के लिए ऑफिस ही पहुंच जाता है, क्योंकि वीता तो इन्वेस्टिगेशन में शामिल थी नहीं और कैप्टन ने उसे सेन पे नजर रखने के लिए कहा था।
इसीलिए सन वीता को लेकर चला जाता है। वहीं इधर ये सभी अपना इन्वेस्टिगेशन चालू करते हैं। अब थाना का सुसाइड नोट मिला था, मगर उसकी बॉडी कभी नहीं मिली थी। इसलिए कैप्टन मिंग को लेकर थाना के पुराने घर जाता है, जहाँ उसे साइनाइड और इंजेक्शन का डब्बा मिलता है, जिससे वो तो कंफर्म हो जाता है कि थाना ज़िंदा है और वही ये सब कर रहा है। पर हम नोटिस करते हैं कि मिंग थाना का नाम सुनते ही थोड़ी गुमसुम सी हो जाती है। इधर सन वीता को लेकर रेस्टोरेंट आया था, पर वीता उस पर कोई खास ध्यान नहीं देती, क्योंकि उसके दिमाग में तो बस केस का ही ख्याल चल रहा था। तो सेन उसे कहता है कि वो उसकी इन्वेस्टिगेशन में हेल्प कर सकता है, जो सुन वीता तो बहुत खुश हो जाती है। तो जिस लड़की का मर्डर हुआ था, वो लड़की आखिरी बार जिस क्लब में गई थी, जहाँ पर वो सन से मिली थी, उस क्लब को सन बहुत ही अच्छी तरह से जानता था। इसीलिए वो वीता के लिए सीसीटीवी फुटेज निकाल लाता है। इसमें वीता देखती है कि उस लड़की को कैप पहने हुए एक आदमी ने लिफ्ट दिया था और उसकी बॉडी लैंग्वेज से वो बिल्कुल ही थाना जैसे ही दिख रहा था। इसलिए वीता एक्साइटेड होकर ये प्रूफ देने के लिए जाती है कैप्टन के पास। तो सैन उसे कैप्टन के घर छोड़ने के लिए आता है। कैप्टन अभी नहाकर बाहर निकला था, इसलिए वो तो टावल में ही दरवाज़ा खोलने के लिए आता है। वीता तो उसे देखते ही रह जाती है। तभी सैन आकर उसकी आँखें बंद कर देता है और कैप्टन को कुछ कपड़े पहनकर आने के लिए कहता है। तो कैप्टन वीता को अंदर आने के लिए कहकर सैन का ही ब्लेजर निकाल कर पहन लेता है और उसे घर में आने भी नहीं देता। तो वीता उसे वो फुटेज दिखाती है। दोनों थाना के बारे में डिस्कस करते हैं। कैप्टन जब वीता को कुछ समझा रहा था तब वीता तो बस उसे ही देखते रह गई थी। तो जब कैप्टन उसे देख लेता है तो वीता नर्वस होकर जाने की बात करती है। तो कैप्टन उसे इस फुटेज के लिए थैंक यू कहता है, पर एक और बार उसे याद दिलाता है कि तुम्हें अकेले कहीं नहीं जाना है। तो वीता उसकी चोट के लिए मेडिसिन लेकर आई थी जो उसे दे देती है। ये देखकर कैप्टन तो बड़ा हैप्पी होता है। मिंग एक क्लब में गई थी जहाँ पर वो विक्टिम लड़की जाया करती थी ताकि उसे इस किलर के बारे में कुछ पता चले। तो एक कैप पहना हुआ लड़का मिंग पे नज़र रख रहा था, जिसका फेस हमें दिखाया नहीं जाता। इधर डाको थाना की स्कूल टाइम का एक फ़ोटो मिल गया था, जिसके साथ में मिंग थी। इसलिए वो इस बारे में पूछने के लिए मिंग को कॉल करता है, पर क्लब में तेज म्यूज़िक होने की वजह से वो डा की बात ही नहीं सुन पाती। पर उसने दा को बता दिया था कि वो एक क्लब में है। तभी मिंग के पास एक लड़का आता है, जो उसे वाइन में ड्रग मिलाकर पिलाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी उसके पास शायान नाम का एक लड़का आता है, जो इस बारे में मिंग को बता देता है और उस लड़के को भी भगा देता है। तो मिंग उसे थैंक यू कहती है। तो यहाँ पर दोनों कुछ बातें करते हैं। थोड़ी देर बाद छायान वॉशरूम जाता है, जहाँ उसे तीन लड़के बुरी तरह से मारते हैं, जिनमें से एक मिंग को ड्रग देने वाला लड़का था। मिंग जब उसकी हालत देखती है तो वो उसे लेकर बाहर आती है। तो दोनों अपना इंट्रो करते हैं। तो छायान मिंग को घर छोड़ने के लिए जाता है, तभी वहाँ पर डा भी आ गया था, क्योंकि उसे मिंग की फ़िक्र हो रही थी, पर उसे छायान के साथ जाता हुआ देखकर अच्छा नहीं लगता। वहीं हम देखते हैं किलर एक और लड़की को जहर देकर मार देता है और सेम उसी पैटर्न से इसका भी खून हुआ था। तो सारे ऑफिसर्स इन्वेस्टिगेशन में लग जाते हैं। अब क्योंकि सेन बेगुनाह था, इसलिए कैप्टन उसका नाम सस्पेक्ट लिस्ट से हटा देता है और वीता को उसकी जगह पर केस पे ध्यान देने के लिए कहता है। अब क्योंकि मारने का पैटर्न सेम था, इसलिए सभी का शक जाता है थाना पर। थाना का नाम सुनकर मिंग फिर से अनकंफर्टेबल हो जाती है। इवन वो तो थाना को डिफेंड कर रही थी कि ये पूरी तरह से प्रूफ नहीं हुआ था कि थाना ही पहले मर्डर्स का कातिल था। मिस्टर हान बताते हैं कि तीन साल पहले भी सारे प्रूफ्स थाना के खिलाफ थे, पर फिर अचानक वो गायब हो गया और उसके घर पर सुसाइड नोट मिला। उसकी लाश कहीं भी नहीं मिली थी, इसलिए वो अभी ज़िंदा हो सकता है। तभी मिंग को अचानक वॉमिटिंग आ रही थी, इसीलिए वो वॉशरूम चली जाती है। पर वीता ने उसके बिहेवियर में चेंजेस नोटिस कर लिए थे। तो अब जाकर हमें पता चलता है कि थाना तो मिंग का बॉयफ्रेंड था, जो तीन साल पहले अचानक गायब हो गया था।
जिसके
उसके बाद ही उसे पता चला था कि थाना तो सीरियल मर्डर सस्पेक्ट था।
इधर वीता को सेन सेकंड डेट के लिए बुलाता है, जो सुन कैप्टन को तो बड़ा गुस्सा आता है। तो वो वीता से फोन छीन कर सेन से कहता है कि अब वीता की ड्यूटी खत्म हो चुकी है और अब उसे तुम पर भी नजर रखने की जरूरत नहीं है, इसीलिए तुम अपने काम से काम रखो। पर सेन तो उसके केबिन ही घुस आता है क्योंकि वीता ऑफ ड्यूटी हो चुकी थी और उसने सेन से तीन डेट का प्रॉमिस भी तो किया था, इसीलिए वीता उसके साथ चली जाती है, जिससे कैप्टन तो बड़ा जेलस होता है। तो सेन वीता को लेकर म्यूजियम आता है, जहाँ पर वीता पहली बार कैप्टन से मिली थी। यहाँ पर आकर वीता को कैप्टन ने उसे जो फेक किस किया था वो याद आने लगता है, जो सोचकर वो तो स्माइल करती है। वीता कैप्टन के साथ यहाँ पर अपनी मेमोरीज को याद करके काफी हैप्पी हो रही थी। तो दोनों अंदर म्यूजियम में घूम ही रहे थे कि तभी कैप्टन वहाँ पर पहुँच जाता है, जो वीता को हॉस्पिटल ले जाने आया था क्योंकि हॉस्पिटल में एडमिट मिस्टर एग को होश आ गया था। तो कैप्टन वीता को लेकर चला जाता है, जहाँ कार में कैप्टन वीता को सीट बेल्ट लगाने में हेल्प करता है, जिस दौरान कैप्टन वीता के क्लोज होता है, जिससे वीता की तो फिर से हार्ट बीट फास्ट हो जाती है। इसके बाद दोनों हॉस्पिटल पहुँचते हैं, पर उससे पहले ही डॉक्टर बन के किसी ने मिस्टर एग को मार दिया था। तो उस किलर पे कैप्टन को डाउट होता है, इसीलिए वो उसके पीछे जाता है, पर कुछ ही पल में वो बंदा गायब हो जाता है। इस तरह से कैप्टन का लुकर के पास पहुँचने का एक और चांस गवा दिया। पर फिर दोनों इस फिर दोनों मर्डर केस की छानबीन करने लग जाते हैं, जहाँ वीता को ये मर्डर थोड़ा सा डिफरेंट लगता है। इधर मिंग को थाना का नाइटमेयर्स आता है क्योंकि उसे अभी बिलीव नहीं हो रहा था कि थाना खूनी हो सकता है। तो डा मिंग के साथ थाना के हाई स्कूल जाता है उसके बारे में पता करने के लिए, क्योंकि उसने सोचा था कि मिंग उसे सामने से बता देगी कि वो थाना को जानती है, पर मिंग उसे नहीं बताती। दोनों एक कैफे में बैठे ही होते हैं कि तभी मिंग को चायन कॉल करता है, क्योंकि मिंग उसे ट्रीट देना चाहती थी क्लब में उसे उस लड़की से बचाने के लिए। डा उसे थाना के साथ फोटो के बारे में पूछने ही जा रहा था, पर तभी वहाँ पर छायन आ जाता है। तो मिंग डा को बताती कि उसने हाफ डे ऑफ लिया है। ये कहकर वो छायन के साथ चली जाती है। तो छायन उसे एक ओल्ड एज होम लेकर आता है, जहाँ पर वो बहुत सारे डोनेशन देता है और यहाँ के सारे लोगों का छायन बहुत ही अच्छी तरह से ख्याल रखता है और यहाँ के सभी लोग भी उसे बहुत प्यार करते हैं। छायन का जेंटलनेस देखकर मिंग तो उससे काफी इंप्रेस हो जाती है। वहीं छायन भी उसे फ्लर्ट करता है और डायरेक्टली उसे गर्लफ्रेंड बनने के लिए ही पूछ लेता है। जाहिर सी बात है मिंग इतनी जल्दी उसे हाँ नहीं कहती। तो वीता ओल्ड एज होम के चक्कर लगा ही रही थी कि तभी वो नोटिस करती कि कोई उसे फॉलो कर रहा है, इसलिए वो उसे फॉलो करती है। तो उसके पीछे जाते हुए वो एक अबेंडन बिल्डिंग में पहुंचती है, जहाँ पर वो उस लड़की की ओर गन तान देती है, पर वो तो थाना होता है, जिसे देख मिंग काफी इमोशनल होती है। वही थाना कह रहा था कि मैंने किसी को नहीं मारा, मैं बेगुनाह हूँ, मुझे फंसाया गया है। तो मिंग उसे सरेंडर करने के लिए कहती है। तभी वहाँ पर छायन आता है उसे ढूंढता हुआ और उसी पल में थाना वहाँ से भाग जाता है। इधर रात को वीता को तो बस कैप्टन के ही सपने आ रहे थे, जहाँ पर वो कैप्टन के काफी करीब होती है, जो देख उसकी नींद तो खुल जाती है। तो वो भाग के रूम से बाहर आती है, अपने भाई का दरवाजा नॉक करती है और उसे जगाकर बताती है कि मेरे सपने में कैप्टन क्यों आ रहा है और इससे मेरी हार्ट बीट भी फास्ट हो रही है। तो वासु उसे कहता है कि अब तू खुद सोच ले कि तुझे कैप्टन का ख्याल क्यों आ रहा है, तो तू सोचती रहे इस बारे में, कभी ना कभी तुझे समझ आ ही जाएगा। ये कहकर वो सोने चला जाता है। इधर डा मिंग के घर के बाहर उसका वेट कर रहा था, जिसके आने के बाद वो तो उसे डायरेक्टली पूछ लेता है कि क्या तुम थाना को डेट करती थी, जो सुन मिंग उसे सारी सच्चाई बता देती है। तो डा उसे एनकरेज करता है कि उसे कैप्टन को सब सच बता देना चाहिए। तो मिंग उसे गले लगाकर थैंक यू कहती है उसे एनकरेज करने के लिए। अगले दिन जब वो इन सब के बारे में बताती है तो काफी ऑफिसर्स उससे नाराज होते हैं, जिससे मिंग काफी अपसेट होती है। तो कैप्टन उसे इस केस से बाहर निकाल देते हैं, जिससे वो तो और ज्यादा अपसेट होती है। लेकिन चायन उसका मूड ठीक करने पहुंच जाता है और चायन से बात करके मिंग का मूड भी ठीक हो जाता है। इधर वीता को हॉस्पिटल में मिस्टर एग को नकली डॉक्टर बनके किसने मारा था उसके डिटेल के बारे में पता चलता है, जिसे वो कैप्टन को बताने जाती है। पर कैप्टन तो इस मर्डर केस में बिजी था, इसीलिए वो अकेले ही इन्वेस्टिगेट करने जाने लगती है। मगर तभी सन वहाँ पर पहुँच गया था इसलिए वो वीता के साथ उसकी हेल्प करने के लिए चला जाता है। अब मिंग अपसेट से इसलिए डा उसे कंसोल करने के लिए पहुंच जाता है, क्योंकि अपना डा तो मिंग से बहुत प्यार करता है, इसलिए उसे मिंग की फिक्र लगी रहती है। मिंग कहती है वो बिल्कुल ठीक है, पर तभी उसे थाना का एक मैसेज आता है जिसमें उसने एक लेडी को किडनैप कर रखा था और उसे अकेले एक जगह आने के लिए कहा था। अब ये डा देख लेता है तो वो कैप्टन को कॉल करने जाता है, पर मिंग उसके हाथ में हैंडकफ लगाकर चली जाती है। डा को ये कहते हुए कि थाना मेरे पीछे है, इसलिए मैं ही ये खेल खत्म कर सकती हूँ। मिंग के जाने के बाद डा कैप्टन को सब कुछ बताता है तो कैप्टन भी उस जगह के लिए निकल जाता है। अब मिंग पहुंच जाती है उस बिल्डिंग में जहाँ पर थाना को किसी ने बॉम्ब के साथ बांध कर रखा था। जो देख मिंग तो बहुत डर जाती है। वहीं थाना उसे बार बार कह रहा था कि मैं खूनी नहीं हूँ, मुझे फंसाया गया है, बॉम्ब फटने में बस पाँच मिनट बाकी थे, इसलिए थाना मिंग को यहाँ से चले जाने के लिए कह रहा था। पर मिंग को तो थाना की बहुत फिक्र हो रही थी। तभी यहाँ पर कैप्टन मिस्टर हान के साथ पहुंच जाता है तो मिस्टर हान बॉम्ब का स्ट्रक्चर चेक करने लग जाते हैं क्योंकि उन्हें बॉम्ब डिफ्यूज करना आता था। थाना बताता है कि ऊपर के फ्लोर में भी उस किलर ने एक लेडी को बॉम्ब के साथ बांध रखा है। तो मिस्टर हान ऊपर चेक करने जाते हैं तो कैप्टन और मिस्टर हान मिलकर दोनों के बॉम्ब डिफ्यूज कर देते हैं। तभी कैप्टन वीता को कॉल करता है जो बताती है कि सेन के साथ वो इन्वेस्टिगेट करने के लिए एक जगह पर आई है। तो कैप्टन उसे जगह का एड्रेस पूछता है और उस जगह के लिए निकल जाता है। लेकिन इधर वीता और सेन को मिस्टर एग का किलर पकड़ लेता है। इधर थाना का इंटरोगेशन शुरू होता है जहाँ थाना उन्हें बता देता है कि मैंने किसी का खून नहीं किया, बल्कि उस किलर ने तीन साल पहले मुझे फंसाया था जानबूझकर मेरे हेयर सैंपल्स मर्डर स्पॉट पे रख के, पर मैंने उसका चेहरा कभी नहीं देखा। उसने मुझे धमकी दिया कि अगर मैंने पुलिस को सरेंडर नहीं किया तो वो मिंग को मार देगा, इसीलिए अपने आप को और मिंग को बचाने के लिए मैंने सुसाइड करने का नाटक किया। इधर मिंग दा को सॉरी कहती है उसे हैंडकफ करने के लिए, जिस पर डा कहता है कि कोई बात नहीं, तुम ठीक हो, यही मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। इधर सही टाइम पे कैप्टन पहुंच जाता है और उन किलर से सेन और वीता को छुड़ा लेता है, जिसके बाद वो वीता को तो बहुत ही ज्यादा डांटता है। उसके बार बार मना करने पर भी वो अकेले इन्वेस्टिगेशन करने आई इसलिए, पर फिर उस पर चिल्लाने के लिए वो खुद ही सॉरी कहता है और वीता के लिए अपनी फिक्र जताता है कि उसे कितनी ज्यादा चिंता थी वीता की, जिसमें वीता उसे सॉरी कहती है। फिर वो नोटिस करती है कि उसकी हार्ट बीट दोबारा से फास्ट हो गई थी। घर आकर वीता वासु को हग करती है। वासु पूछता है अचानक तुम्हें क्या हुआ, क्या तुम सैड हो? वीता कहती है नहीं। वीता कहती है रिसेंटली मैंने तीन लोगों को हग किया, तीनों में मैंने अलग अलग फील किया। पहले तो मिंग और सेन जो फ्रेंडली हग था, दूसरे तुम जिसमें फैमिली वाली फीलिंग, पर तीसरा सबसे अलग है जिसमें मेरी हार्ट बीट ही फास्ट हो जाती है। जो सुन वासु पूछता है कि अच्छा तो फिर वो कौन था जिससे गले मिलकर तुम्हारी हार्ट बीट फास्ट हो गई। वीता तो ब्लश करते हुए भाग जाती है। पीछे से वासु उसे कहता है कि वो कैप्टन था ना। जो सुन वीता तो स्माइल करते हुए अपने रूम में ही भाग जाती है, जिससे हमें पता चलता है कि अब वीता को भी एहसास हो चुका था कि वो कैप्टन को लाइक करती है। पर फिर हम देखते हैं कि उस किलर ने एक और लड़की को मार दिया था। की शुरुआत में कैप्टन थाना को इंटरोगेट करने जा रहा था तो वीता उसे कल के लिए सॉरी एंड थैंक यू कहती है, जिसके बाद वो दोनों थाना को इंटरोगेट करने जाते हैं। तो थाना उन्हें भी वही बताता है कि उस किलर ने मुझे फंसाने के लिए मेरे हेयर सैंपल्स मर्डर स्पॉट पर रखा था और मिंग की जान लेने की धमकी देकर मुझे पुलिस में सरेंडर करने के लिए कहा था, इसलिए मैंने अपने आप को और मिंग को बचाने के लिए सुसाइड करने का नाटक किया। उसकी बात पर भरोसा तो किसी को भी नहीं था, सिर्फ मिंग को छोड़कर, क्योंकि वो थाना को लेकर थोड़ी ज्यादा इमोशनल थी। अब क्योंकि थाना की कस्टडी में होने के बाद वो तीसरा खून हुआ था, इसलिए मीडिया वाले मसाला मार की न्यूज छापने लग जाते हैं। इसी बीच मिंग काफी इमोशनली अनस्टेबल होती है तो डाउ से संभालता है क्योंकि वो मिंग को दुखी नहीं देख सकता। इधर वीता को सेन एक जगह मिलने के लिए बुलाता है उनकी थर्ड डेट के लिए, तो कैप्टन उसे अपने केबिन से छुप कर देख रहा था। तो वीता चली आती है शिपयार्ड पर, जहाँ उसके पीछे कैप्टन भी आया था। सेन तो एक बहुत ही बड़े शिप में वीता का नाम चिल्लाते हुए आता है फिर वीता को अपने साथ उस शिप में ले जाता है जहाँ उसे प्रपोज करता है, वो भी सिंपली नहीं, स्काई स्क्रैपर बिल्डिंग के डिस्प्ले के थ्रू, मगर उसमें सेन की नाम की जगह पर कैप्टन का नाम लिखा हुआ था, जो देख सेन तो एकदम हैरान होता है। तभी कैप्टन उनके सामने एंट्री मारता है। सेन तो उस पर गुस्सा करने ही लग जाता है कि तुम हर बार मेरा डेट बिगाड़ने क्यों पहुंच जाते हो। कैप्टन तो उसे कोई भाव ही नहीं देता और वीता के पास चला आता है, जहाँ वीता उससे पूछती कि क्या तुम मुझे प्रपोज कर रहे हो। कैप्टन कहता है क्या ये ऑब्वियस नहीं है। फ्लैशबैक समय पता चलता है कैप्टन का तो सेन के हर कदम पे नजर था, इसीलिए उसे इस प्रपोजल के बारे में पहले से ही पता था, इसीलिए उसने सेन की जगह पर अपने नाम से बदल दिया था। तो वीता कैप्टन को बता दी थी कि वो भी उसे लाइक करती है, जो सुन सेन तो उन दोनों को गुड लक विश करके उसी शिप से वापस चला जाता है जिससे वो आया था। तो फाइनली रोमांटिक म्यूजिक के साथ दोनों किस करने जा रहे थे। वीता रोकते हुए कहती कि लोग उन्हें देख रहे हैं। तो कैप्टन वीता के सामने आ जाता है और दोबारा किस करने जाता है, पर तभी कुछ लोग बोट से वहाँ से गुजर रहे थे, इसीलिए वीता फिर कहती कि बोट में से लोग हमें देख रहे हैं। तो कैप्टन फिर से उसे दूसरी साइड कर लेता है। तो अब जाकर उनकी फाइनली किस होती है, जिसके बाद दोनों हाथों में हाथ डाले कुछ देर घूमने के बाद ऑफिस वापस आते हैं। ऑफिस आते ही वीता तो हाथ छुड़ाकर अपने रास्ते निकल जाती है क्योंकि दूसरे ऑफिसर्स उन्हें देख रहे थे। थाना को छोड़ दिया जाता है क्योंकि उसकी कस्टडी में होने के बाद तीसरा खून हुआ था, पर ये तीसरी विक्टिम छायान जिस ओल्ड एज होम को स्पॉन्सर करता था वहाँ काम किया करती थी। किलर इन्हें मारने के बाद रस्सी से एकदम सिमिलर पैटर्न में उनके हाथ पैर बांध देता था, पर वीता नोटिस करती है कि सेकंड वाले खून में और थर्ड विक्टिम के जो हाथ पैर बंधे गए थे वो थोड़ा डिफरेंट था, जिससे वीता समझ जाती है कि दो किलर्स हैं, क्योंकि एक सीरियल किलर हमेशा एक ही तरीके से मारता है। तो वीता उस ओल्ड एज होम में इन्वेस्टिगेट करने जाएगी कहती है, तो मिंग कहती है वो भी उसके साथ आएगी क्योंकि वो उस ओल्ड एज होम के स्पॉन्सर को जानती है, इसीलिए वो छायान को कॉल करके बुला लेती है। कैप्टन वीता को अपना ध्यान रखने के लिए कहता है और छायान के बारे में मिंग से सब कुछ पूछने के बाद ही वो उन दोनों को उसके साथ भेजता है। इधर इन्वेस्टिगेशन से कैप्टन को पता चलता है तीसरे खून वाली जगह पर किलर के फुटप्रिंट्स मिले थे जिसका साइज था इलेवन, पर थाना का शू साइज टेन था, जिससे कैप्टन कंफर्म हो जाता है कि दो खूनी है। इधर ये तीनों ओल्ड एज होम पहुंचते हैं जहाँ मिंग का शूलेस खुल गया था, तो छायान उसे बांध देता है, पर वीता नोटिस करती कि जिस तरह से छाया ने नॉट बांधा था बिल्कुल वैसे ही थर्ड विक्टिम के हाथ रस्सी से बंधी हुई थी। तभी कैप्टन वीता को कॉल करके सेकंड किलर के इलेवन नंबर शू के बारे में बताता है और वीता नोटिस करती है कि छायान का शू साइज भी इलेवन है, इसलिए उसे छायान पर डाउट तो जाता है, पर वो अभी उसे कुछ नहीं कहती क्योंकि उसके पास अभी कोई पक्का प्रूफ नहीं था। इसीलिए वो इस ओल्ड एज होम के मैनेजर से मिलती है और उनके पास से यहाँ एडमिट हुए लोग और यहाँ आने के बाद जो लोग मर चुके हैं उसका लिस्ट निकलवाती है, जिसके हिसाब से छायान ने जब से इस ओल्ड एज होम को स्पॉन्सर करना शुरू किया है तब से यहाँ के बहुत सारे लोग मर चुके हैं, जिससे वीता को छायान पे और ज्यादा शक हो जाता है, इसलिए वो कैप्टन को मिलने के लिए बुलाती है। इधर वासु और उयान की डेटिंग लाइफ बहुत ही अच्छी चल रही थी, जहाँ वासु उयान का बहुत ही अच्छी तरह से ख्याल रख रहा था। तो वीता कैप्टन को आकर छायान के बारे में सब कुछ बताती है, तो इन दोनों को डाउट होता है थाना और छायान पर कि शायद दोनों ऑल्टरनेट करके मर्डर करते हैं। तो ये दोनों थाना और छायान के बारे में और ज्यादा पता करने लग जाते हैं। इधर छायान को कोई मैसेज करता है कि मैंने जो कहा वो करो वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, पर छायान मिंग को उसके घर छोड़कर एक जगह पर आता है जहाँ पर वो किसी को मारने के लिए साइनाइड वाला इंजेक्शन तैयार करता है। तभी हम देखते हैं कि उसके पास थाना आता है और हमें पता चलता है कि इन दोनों ने ही इतने सारे मर्डर्स किए हैं और अब थाना मिंग को मरवाना चाहता था, इसीलिए उसने छायान से मिंग को किडनैप करके लाने के लिए कहा था।
पर छायान को मिंग से प्यार हो गया था, इसीलिए वो ऐसा नहीं कर सका। तो थाना आकर उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा करने लग जाता है। थाना उसे मिंग के बारे में उल्टा सीधा बोल रहा था, जिससे छायान को बहुत गुस्सा आता है, पर वो थाना को मार नहीं पाता। लेकिन थाना उसके सर पे हथौड़े से मारकर बेहोश कर देता है और कहता है कि अगर तू नहीं कर सकता तो मैं उसे अपने हाथों से तड़पा तड़पा कर मारूंगा। जैसा हमने ये सब शुरू करने से पहले डिसाइड किया था कि किसी को मारने से हम लोग पीछे नहीं हटेंगे। अब ऐसा ये दोनों क्यों करते थे ये तो हमें आगे ही पता चलेगा। इधर कैप्टन और वीता ओल्ड एज होम में मरने वाले लोगों को जहाँ पे जलाया जाता है वहाँ के स्टाफ से पूछने के लिए आते हैं और उस जगह को भी छायान ही स्पॉन्सर करता था। तो वहाँ के स्टाफ को जब थाना का फोटो दिखाया जाता है तो वो बताती है कि ये तो मिस्टर छायान का दोस्त है जो यहाँ मुर्दों को लेकर आते थे, जिससे ये दोनों कंफर्म हो जाते हैं कि छायान और थाना दोनों मिलकर ही लोगों को मारते थे। तभी वीता को याद आता है कि मिंग तो छायान के साथ है, इसलिए वो मिंग को कॉल करने जाती है पर मिंग का कॉल नहीं लग रहा था, इसीलिए वो कंट्रोल रूम में कॉल करती है और मिंग का फोन लोकेट करने के लिए कहती है। इधर मिंग जो एक स्टोर में आई थी, जहाँ हम देखते हैं स्टोर के बाहर कार में डाओ से चेक करने आया था क्योंकि उसे मिंग की बहुत फिक्र थी। मिंग अचानक से स्टोर से भागकर बाहर आती है तो डाओ से फॉलो करता है। मिंग एक खाली बिल्डिंग में पहुंच जाती है क्योंकि छायान के फोन से थाना ने उसे कॉल करके बुलाया था। दा छुपते हुए आ रहा था पर थाना ने उसे देख लिया था तो वो दा के सर पे हथौड़ा मार देता है। इसके बाद वो मिंग के सामने आता है तो वो उसे छायान के बारे में पूछने लग जाती है। थाना उसे छायान की ओर दिखाता है तो मिंग छायान के पास जाती है और थाना से पूछने लग जाती है कि तुमने इसके साथ क्या किया और तुम उसके साथ ऐसा क्यों कर रहे हो। थाना कहता है कि क्योंकि उसने मुझे धोखा दिया। मिंग कहती है तुमने सभी को मारा है ना। थाना कहता है हाँ मैंने और इस छायान ने। कि क्या तुम्हें इसने नहीं बताया कि मैं इसका बचपन का दोस्त हूँ और हम दोनों को बचपन से ही मरते हुए लोग और जानवर बहुत पसंद थे, इसीलिए हम दोनों बचपन से ही जहर पिलाकर जानवरों को तड़पा तड़पा कर मारते थे क्योंकि उन्हें मरते हुए देखकर हमें बहुत ही सुकून मिलता है। फिर जब जानवरों को मारकर हमारा मन भर गया तब हमने इंसानों को मारना शुरू किया और स्पेशली लड़कियों को मारने में हमें बहुत मजा आता था। तुम्हारे साथ रिलेशन में आने से पहले मैं जिनके साथ भी रिलेशन में था मैंने उन सभी को मार दिया था, पर जब तुम्हें मारने वाला था उससे पहले ही पुलिस को मेरे बारे में पता चल गया था, इसीलिए मुझे तीन सालों तक छुपना पड़ा। पर उस टाइम भी छायन के साथ मिलकर हमने बहुत से लोगों को मारा, स्पेशली उस ओल्ड एज होम के लोगों को। पर उन बुड्ढों को मारकर भी हमारा मन भर गया था, इसीलिए हमने वापस से लड़कियों का शिकार करना शुरू किया और उन खून को इन्वेस्टिगेट करते हुए मैंने तुम्हें देखा, इसीलिए मैंने और छायान ने तुम्हें अपने जाल में फंसाने के लिए ये सब कुछ प्लान किया। पर इस छायान को सच में तुमसे प्यार हो गया, इसीलिए अब ये मेरी कोई काम का नहीं। इसीलिए वो छायान को मारने जा रहा था तो मिंग उस पर गन तान देती है, पर थाना छायान को अपने आगे पकड़ लेता है, इसीलिए मिंग उस पर गोली नहीं चला पा रही थी। पर छायान कहता है कि मेरी चिंता मत करो, तुम गोली चलाओ और इसे मार दो वरना ये तुम्हें नहीं छोड़ेगा। उनकी बातें चली रही होती है कि इधर डाकू भी होश आ रहा था, पर इधर मिंग तो गोली चला ही नहीं पा रही थी, तो थाना उससे गन छीन लेता है और पहले छायान को ही गोली मार देता है। मरने से पहले छायान मिंग से कहता है कि चाहे मैंने बहुत गलत काम किए हैं पर तुम्हारे मेरी जिंदगी में आने के बाद मैं बदलने लगा था क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये कहकर ही छायान के चैप्टर खत्म हो जाता है। तो थाना अब मिंग की ओर गन तान देता है, पर उसे कहता है कि मैं तुम्हें ऐसे नहीं मारूंगा बल्कि सबकी तरह जहर देकर मारूंगा क्योंकि तुम्हें तड़प कर मरता देखकर मुझे बहुत सुकून मिलेगा। मिंग तो बहुत ही ज्यादा घबरा गई थी, वो उसे इंजेक्शन लगाने जा ही रहा था कि तभी डा वहाँ पर पहुंच जाता है, उसे खींच के एक लात मारता है। वो मिंग को संभाल ही रहा था कि उतने में थाना गन निकालकर उसे गोली मार देता है। पर तभी कैप्टन भी पहुँच गया था तो वो थाना को गोली मार देता है। मिंग तो डा की हालत देखकर बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। तो कैप्टन और बाकी सब मिलकर डा को हॉस्पिटल ले जाते हैं। डा की सर्जरी हो जाती है तो मिंग उसकी बहुत ही अच्छी तरह से ख्याल रखने लग जाती है। इधर कैप्टन को लूगर वाले केस में डाउट होता है कि कोई तो उनके डिपार्टमेंट से उसके साथ मिला हुआ है। तभी लूगर को उनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन पता चल जाती है। कैप्टन को अपनी टीम पर तो पूरा भरोसा था कि उनकी टीम से कोई भी उनसे मिला हुआ नहीं हो सकता, इसीलिए वो उनके डिपार्टमेंट के सभी के कॉल रिकॉर्ड्स वगैरह चेक करने लग जाता है, जिससे उसे कुछ खास पता नहीं चलता। तो इन्वेस्टिगेशन के साथ वो वीता के साथ अपनी डेटिंग लाइफ भी एंजॉय करता है। कैप्टन की मॉम उसे कॉल करती है और मिलने के लिए बुलाती है क्योंकि कैप्टन बहुत टाइम से घर नहीं गया था। तो मॉम उसे एक रेस्टोरेंट साथ में खाना खाने के लिए बुलाती है। कैप्टन इनका अडॉप्टेड बेटा था। कैप्टन से दोनों सगे बेटे से भी ज़्यादा प्यार करते थे। अब उन्हें कैप्टन की शादी की फ़िक्र थी, इसीलिए उन्होंने कैप्टन के लिए डेट का अरेंजमेंट किया था। इधर वासु भी उयन के साथ डेट पर आया था, पर वहाँ पर उसे एक फ्रेंड मिल जाता है तो उसे बात करने चला जाता है, जिसके जाने के बाद उसकी एक्स गर्लफ्रेंड आ जाती है और वासु से बात करने लग जाती है। अब वो उसे पूछने लग जाती है कि क्या तुमने नई गर्लफ्रेंड बना ली? तो वासु उसे कह देता है कि नहीं, मैं सिंगल हूँ और मुझे अभी रिलेशनशिप में आने का कोई शौक भी नहीं है। अब ये बात उयन सुन लेती है, इसलिए वो तो नाराज़ होकर वहाँ से उठकर चली जाती है। पर हमें पता चलता है कि वासु की जो एक्स गर्लफ्रेंड थी वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और डोमिनेटिंग टाइप की लड़की थी, इसीलिए वो नहीं चाहता था कि उयन को वो हर्ट करे, इसलिए वो उसे वार्निंग दे देता है कि मेरी बहन स्पेशल क्राइम यूनिट में है, इसीलिए मेरे पीछे मत आना। अब वासु को उयन कहीं नहीं दिख रही थी, इसलिए वो उसे आसपास ढूँढने लग जाता है। वहीं इधर कैप्टन जब रेस्टोरेंट पहुँचता है तो उसकी टेबल पर एक लड़की थी जो कॉलेज टाइम से उसके पीछे पड़ी थी और वो उसके पेरेंट्स के दोस्त की बेटी थी, इसीलिए कैप्टन के मॉम ने ही ये डेट फिक्स करी थी। अब वो लड़की कैप्टन से कुछ ज़्यादा ही चिपक रही थी, तभी वासु उन दोनों को साथ में देख लेता है, जिससे उसे लगता है कि शायद कैप्टन उसकी बहन को चीट कर रहा है, इसलिए वो वीता को कॉल करके जल्दी से बुलाता है। वीता अपने टीममेट्स को बताती है कि उसके भाई ने उसे रेस्टोरेंट बुलाया है, तो वो सभी भी उसके साथ रेस्टोरेंट चले आते हैं, जहाँ वीता उन दोनों को साथ में देख लेती है। तो वीता उस लड़की को कैप्टन के साथ चिपकता हुआ देख लेती है, जिससे वीता तो बहुत जेलस होती है और मन ही मन उसे बहुत गुस्सा भी आ रहा था। तो कैप्टन की फ्रेंड सभी को साथ में बैठकर खाना खाने के लिए कहती है, जहाँ पर कैप्टन उसे बताता है कि मेरी ऑलरेडी एक गर्लफ्रेंड है, पर उसकी फ्रेंड को बिलीव ही नहीं हो रहा था और वो कैप्टन से तो कुछ ज़्यादा ही चिपकने लगी थी, जो देखकर वीता को अब बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। तो वो कैप्टन को जाकर सीधे किस कर देती है और उस लड़की से कहती कि मैं कैप्टन की गर्लफ्रेंड हूँ। तो वो लड़की भाग जाती है। वहीं ये जानकर कैप्टन के टीम मेंबर्स बहुत खुश होते हैं। अब यहाँ से जाते हुए वीता को एक बच्चा मिलता है जिसके पेरेंट्स कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे, इसीलिए कैप्टन एंड टीम उस बच्चे का ख्याल रखती है और इस रेस्टोरेंट का सीसीटीवी फुटेज चेक करते हैं, मगर बच्चे को कौन साथ में लाया था ये उन्हें दिखाई नहीं देता। तो वो सभी बच्चे को लेकर जब बाहर आ रहे थे तब एक लड़की अचानक से कहने लग जाती है कि ये मेरा बच्चा है, पर वीता उसके हाव भाव देखकर समझ जाती है कि वो झूठ बोल रही है। प्लस उस लड़की की हालत भी सही नहीं लग रही थी, इसीलिए वो लोग उस लड़की को और बच्चे को लेकर अपने ब्यूरो पहुँच जाते हैं, जहाँ उस लड़की से इंटरोगेशन शुरू होती है। वहीं इस बच्चे के पेरेंट्स को ढूँढने के लिए वो सारे मिसिंग चाइल्ड केसेस को ढूँढने लग जाते हैं। अब उस लड़की से इंटरोगेशन करने से पता चलता है कि ये तो चाइल्ड ट्रैफिकिंग का मामला है। वहीं उस बच्चे के मॉम डैड का भी पता चल जाता है, जो कि दूसरे स्टेट से बिलोंग करते थे और इस बच्चे को यहाँ पर बेचने के लिए लाया गया था। तो उस लड़की को पुलिस की हिरासत में ले लिया जाता है और उससे दूसरे शहर में चल रही ह्यूमन ट्रैफिकिंग का पता कर लिया जाता है। अब क्योंकि बच्चे के पेरेंट्स का पता चल चुका था, इसलिए कैप्टन और वीता को उस बच्चे को सेफली उसके पेरेंट्स तक पहुँचाने की ड्यूटी दी जाती है। इधर वासु उयन से अपनी मिसअंडरस्टैंडिंग दूर कर लेता है और दोनों फिर से साथ में हो जाते हैं। इधर मिंग को बार बार दा के बारे में याद आ रहा था कि उसने स्टार्टिंग से लेकर आज तक मिंग का कितना ध्यान रखा है और उसे हमेशा प्रोटेक्ट करते आया है, इसीलिए मिंग कहती कि वो अब से दा को प्रोटेक्ट करेगी, इसीलिए वो उसका ध्यान रखने के लिए हॉस्पिटल में आ जाती है, जहाँ वो उससे बहुत सी बातें बताती है और अब उसे जल्दी से उठ जाने के लिए कहती है, क्योंकि अभी तक उसे होश नहीं आया था। इधर कैप्टन वीता के साथ ग्रैंडमा से मिलने आता है, जहाँ वो इस बार वीता को उनकी ग्रैंड डॉटर इन लॉ की तरह इंट्रोड्यूस करवाता है, जिससे ग्रैंडमा तो उनके लिए बहुत ज्यादा खुश होती है। अगले दिन चीफ कैप्टन को बताता है कि जिस लड़की ने इस बच्चे को किडनैप करके लाया था वो लूगर के गैंग में काम करती है, इसीलिए चीफ कैप्टन और वीता को लूगर के बारे में इन्वेस्टिगेट करने के मिशन में भेजते हैं। इधर मिंग को डॉक्टर बताते हैं कि डा का स्पाइनल कॉर्ड बहुत ही बुरी तरह से हर्ट हुआ है, इसीलिए हो सकता है कि शायद डा दोबारा कभी खड़ा नहीं हो पाएगा। जो सुन मिंग तो बहुत ही ज्यादा सैड होती है और डा के लिए बहुत ही ज्यादा रोती है। तभी डा को अचानक से होश आ जाता है, जो देख मिंग तो बहुत खुश होती है, पर डॉक्टर की बात याद करके फिर सैड हो जाती है। लेकिन डा उसे कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन मिंग अंदर से बहुत दुखी होती है उसकी कंडीशन के बारे में सोचकर, तो वो उसके लिए कुछ हेल्दी खाना लाने के लिए जाती है। इसी बीच डॉक्टर आकर दा को बताते हैं कि जो लड़की तुम्हारा देखभाल कर रही थी वो शायद तुम्हारी कोई बहुत करीबी है, क्योंकि इन दिनों उसने तुम्हारा जिस तरह से ख्याल रखा है कोई अपना ही इस तरह से ख्याल रख सकता है। वहीं डॉक्टर उसे बताता है कि आज मुझसे तुम्हारी रिपोर्ट देने में गलती हो गई थी, मैंने दूसरे पेशेंट डा की कंडीशन मिंग को बता दी थी, जिस सुनकर वो तो बहुत ही ज्यादा रो रही थी, पर चिंता की बात नहीं, तुम बिल्कुल ठीक हो और कुछ ही दिनों के बेड रेस्ट के बाद तुम फिर से भागने लग जाओगे और याद से मिंग को अपनी कंडीशन के बारे में सच बता देना। बेचारी वो बहुत ही ज्यादा दुखी थी। थोड़ी देर में मिंग आती है तो वो डा को अपने हाथों से फ्रूट्स खिलाने लगती है। तभी वहाँ पर मिस्टर हान और निक आते हैं, तो मिंग डा के लिए खाना लाने के लिए जाती है। अब मिस्टर हान और निक को तो दा के बारे में सोचकर बहुत ही बुरा लग रहा था, तो डा उन्हें बता देता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मिंग को गलती से डॉक्टर ने कुछ और ही रिपोर्ट बता दिया था। जैसे निक कहता है कि क्या तूने उससे अपने प्यार का इजहार किया, डा कहता है अभी तक नहीं कर पाया। तो निक उसे आइडिया देता है कि तुम मिंग के सामने ऐसे ही प्रिटेंड करता रहे कि तुम्हारी हालत बहुत ज्यादा खराब है, तो मिंग तेरी केयर करने आती रहेगी, तो सही टाइम देखकर तू अपने प्यार का उसे कन्फेस कर देना। अब डा तो ऐसा नहीं करना चाहता था, पर निक उसे मना लेता है। फिर मिंग और कैप्टन बच्चे को लेकर दूसरे स्टेट के लिए निकल जाते हैं, लेकिन जाते हुए शाम को उनकी कार खराब हो जाती है, इसलिए उन्हें पास के होटल में ठहरना पड़ता है, जहां बच्चे के साथ दोनों तो काफी मस्ती करते हैं और कैप्टन मॉम डैड से वीता की बात भी कराता है। अब कैप्टन की गर्लफ्रेंड है ये जानकारी मॉम डैड बहुत खुश होते हैं। तो अगली सुबह बच्चे को कैप्टन और वीता उसके फैमिली को सौंप देते हैं। देन दोनों वापस आते हैं और लूगर की गैंग की लड़की से उसके अड्डे के बारे में पता कर लेते हैं। तो वहाँ जाने से पहले कैप्टन वीता को अच्छे से फाइटिंग सिखा देता है, जिस बीच उनका रोमांस भी चल रहा था। तो कैप्टन वीता को एक रिंग वाली लॉकेट पहनाता है, जिसके बाद वो दोनों डा से मिलने जाते हैं, जहाँ वो दोनों भी डा को ऑल द बेस्ट विश करते हैं मिंग से कन्फेशन करने के लिए। पर थोड़ी देर में मिंग आकर उसका झूठ पकड़ लेती है। जब वो उसके टॉयलेट करने के लिए कंटेनर लेकर आती है तो डा को खड़ा होना ही पड़ता है। अब दा को टी देखकर मिंग हैरान होती है, पर इतने टाइम से ये बात उससे छुपाने के लिए वो थोड़ी नाराज हो जाती है। डा को बेड रेस्ट की जरूरत थी, इसीलिए उसे छोड़कर बाकी सब लूगर को पकड़ने के लिए उसके एक प्राइवेट क्लब में जाते हैं, मगर उन्हें लूगर के कुछ लोग पहचान लेते हैं। डा को जब पता चलता है कि मिंग मिशन पे गई है तो वो हॉस्पिटल छोड़कर इस प्राइवेट क्लब के लिए निकलता है, जहाँ वीता को कुछ लोगों ने किडनैप कर लिया था, जहाँ पर उसे पता चलता है कि यहाँ पर तो लड़कियों को बेचा जाता है। वहीं कुछ गुंडे मिंग के पीछे पड़ जाते हैं, जहाँ मिंग को एक जन मारने ही जा रहा था, पर तभी डा आकर उसे बचा लेता है। वहीं इधर कैप्टन भी वेटर बनकर अंदर चला आता है, जहाँ आकर वो पहले वीता को छुड़ाता है, जिसके बाद निक अपने सारे ऑफिसर्स के साथ क्लब को चारों ओर से घेर लेता है। जिस बीच मिस्टर हान एक हुडी पहने हुए बंदे को जाते हुए देखते हैं, जो कि असल में लूगर था, तो उसे रोकने के चक्कर में लुगर के हाथों अपनी जान गंवा देते हैं।
तो
मिस्टर हान के मौत से टीम मेंबर्स बहुत ही ज्यादा दुखी होते हैं, पर सभी एक दूसरे को कंसोल करते हैं। पर कैप्टन को अब तो पूरा यकीन था कि उनके टीम में कोई ना कोई गद्दार जरूर है, जिसने उनके आने की खबर लुगर तक पहुंचाई थी। कैप्टन को पता चलता है कि मिस्टर हान भी लुगर पे इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, इसीलिए वो रात को मिस्टर हान के घर तलाशी करने जाता है, जहां उसे मिस्टर हान के अब तक के लुगर पे किए हुए इन्वेस्टिगेशन के रिपोर्ट्स मिलते हैं, जिससे उसे पता चलता है कि मिस्टर हान को तो काफी पहले से पता था कि उनके टीम में से कोई लुगर से मिला हुआ है। वहीं हमें पता चलता है कि चीफ की वाइफ को किडनी ट्रांसप्लांट की जरूरत थी, पर उनसे मैच करने वाला किडनी उन्हें नहीं मिल रहा था। इधर कैप्टन मिस्टर हान की इन्वेस्टिगेशन को फॉलो करते हुए लुगर को ढूंढने में लग जाता है, पर वीता उसे हर जगह फॉलो कर रही थी। इस तरह इन्वेस्टिगेट करते हुए कैप्टन लुगर के मेन अड्डे पर ही पहुंच जाता है, जहां वो तो अकेले ही लुगर के सारे बंदों को एक एक करके ढेर कर रहा था, क्योंकि वो लुगर से मिस्टर हान और बार्डिन की मौत का बदला लेना चाहता था। अब वीता अंदर जाने से पहले अपने साथियों को कॉल कर देती है। इधर एक टाइम पे कैप्टन का सामना लुगर से होता है, जहाँ दोनों के बीच काफी फाइट होने के बाद कैप्टन लुगर का मास्क हटा देता है, पर लुगर का फेस देखकर कैप्टन तो शॉक्ड रह जाता है, क्योंकि वो तो उसका बचपन का दोस्त बार्डिन था, जो पाँच साल पहले लुगर के साथ शूट आउट में मारा गया था, पर वो उस दिन वहाँ पर मरा नहीं था। तो कैप्टन उससे पूछता है कि तुम लुगर कैसे बन सकते हो। बार्डिन कहता है कि मुझे लुगर तुम्हारी वजह से बनना पड़ा, क्योंकि हर चीज में तुम परफेक्ट थे, लोग हमेशा तुम्हारी तारीफ करते थे, मुझे कोई ऑफिसर किसी काम का नहीं समझता था, हमेशा मुझसे हर केस छीनकर तुम्हें दे दिया गया, लोग मुझे तुम्हारी वजह से पहचानते थे, जिससे मुझे ऐसा फील होता था कि मेरी कोई पहचान ही नहीं है, पर आखिर में तुमने क्या किया उस मिशन में, मुझे मरने के लिए छोड़ दिया। कैप्टन बताता है कि मैं भी घायल हो गया था, पर जब मुझे होश आया तब सबने बताया कि तुम मर चुके हो, क्योंकि वो बम धमाका काफी बड़ा था, पर पाँच साल पहले उस ब्लास्ट में असली लुगर मरा था और बार्डिन को किसी ने बचा लिया था, जो कि इन सारे क्राइम्स का मास्टरमाइंड था। बेसिकली बार्डिन था कैप्टन से जेलस, जिस वजह से वो तो उसे मारने ही जाता है।
पर
उससे पहले वीता बार्डिन को गोली मार देती है, जिससे बार्डिन की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है। पर इस वजह से कैप्टन बहुत ही ज्यादा सैड होता है, इतना कि वो कुछ दिनों तक वीता से बात भी नहीं करता, जिससे वीता भी अपसेट हो जाती है। अब कैप्टन को इतना सैड देखकर वीता अपने आप को इसका जिम्मेदार मानती है, इसीलिए वो कैप्टन के साथ रहकर उसे और हर्ट नहीं करना चाहती थी, जिस वजह से वो कैप्टन से ब्रेकअप की बात करती है।
है।
जिस सुन कैप्टन उसे समझाता है कि मैं तुम्हारी वजह से हर्ट नहीं हूँ, I am sorry अगर तुम्हें बुरा लगा हो तो। पर वीता उसके बात सुने बगैर चली जाती है और रिजाइन करने का डिसाइड करती है। पर वीता एक ऑर्गन ट्रैफिकिंग का केस इन्वेस्टिगेट कर रही थी, जिसे उसने लुगर के प्राइवेट क्लब में देखा था, जहाँ पर बहुत सारी लड़कियों के किडनी निकाले गए थे। तो वो जब टैक्सी से कहीं जा रही थी, तभी रास्ते में उसने उसी लड़की को देखा जिसे कुछ लोग उठाकर ले जा रहे थे, इसीलिए वो उस कार को फॉलो करती है। तो उसे फॉलो करते हुए वो एक प्राइवेट प्लेस में पहुंचती है, जहाँ पर किसी के किडनी ट्रांसप्लांट की तैयारी हो रही थी। तो छुपते हुए वो एक रूम में आ जाती है, जहाँ पर उसे चीफ की वाइफ मिलती है और तभी उस पर चीफ पीछे से अटैक कर देता है। देन वीता को वो बाहर ले आता है, जहाँ हमें पता चलता है कि चीफ ही इन सारे क्राइम्स का मास्टरमाइंड है और वही लूगर के नाम पे क्राइम्स करा रहा था और उसी ने पाँच साल पहले बार्डिन को भी बॉम्ब ब्लास्ट से बचाया था और उसे मैनिपुलेट करके नया लूगर बनने पे मजबूर किया था। तो वो वीता को मारने ही जा रहा था, पर तभी कैप्टन वहाँ पर पहुंच जाता है, क्योंकि उसने वीता के गले में जो अंगूठी वाला लॉकेट पहनाया था उसमें एक ट्रैकर लगा हुआ था जिसके हेल्प से वो उसे ढूंढ पाया। चीफ तो वीता के सर पे बंदूक तान देता है, इसलिए कैप्टन को पीछे हटना पड़ता है, पर पुलिस ने उसे चारों ओर से घेर लिया था, इसीलिए उनके हाथों मरने के बजाय वो खुद ही अपना जान दे देता है। अब वीता और कैप्टन दोनों को ही चोट लगी थी, इसीलिए दोनों को हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया जाता है। अब दोनों एक दूसरे को सही सलामत देखकर सुकून की सांस लेते हैं। तो कैप्टन उससे सॉरी कहता है कुछ दिन उससे बात ना करने के लिए, तो वीता भी उसे सॉरी कहती है ब्रेकअप की बात करने के लिए। तो दोनों एक दूसरे को माफ कर देते हैं। तो वीता ही कैप्टन को शादी के लिए प्रपोज करती है, जिसके बाद ही हमें इन दोनों की शादी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर इनकी शादी तो होती ही है, पर इस मौके पर डाबी मिंग को प्रपोज कर ही देता है। अब मिंग भी दा को पसंद करने ही लगी थी, इसलिए वो भी उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। जिसके बाद हमें पाँच साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ तीनों कपल की शादी हो चुकी थी। कैप्टन और वीता की एक क्यूट सी बेटी थी जिसका नाम था लिली। तो सब लोग मिलकर लिली के एग्जाम में टॉप करने का सेलिब्रेशन कर रहे थे। जिसके बाद एक दिन लिली के स्कूल में प्ले होता है, जिसमें लिली प्रिंस बनी थी और एक लड़का बना था प्रिंसेस। सबको उनका एक्ट बहुत पसंद आता है। तो प्ले खत्म होने के बाद वीता और कैप्टन जब उस बच्चे से बात कर रहे थे जिसका नाम उशियाओ था, वो कहता है कि जब मैं बड़ा होऊंगा तो मैं लिली से ही शादी करूंगा। ये सुन कैप्टन कहता है कि ओए छोटे, तुम कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो, लगता है मुझे तुम्हारे पेरेंट्स से तुम्हारी शिकायत करनी होगी। तो उशियाओ बोलता है कि मेरे पापा कहते हैं कि अगर मुझे कोई लड़की पसंद आती है तो मुझे उसी टाइम से उसे इम्प्रेस करने की कोशिश करनी चाहिए, वरना कोई और उसे इम्प्रेस कर देगा और मुझे फ्यूचर में पछताना पड़ेगा। जो सुन कैप्टन और वीता सोचते हैं कि ये बच्चा तो कुछ ज्यादा ही बड़ी वाली बातें कर रहा है। तभी उशियाओ लिली को उसका फेवरेट चॉकलेट देता है और इसके बदले वो उससे रिक्वेस्ट करता है कि तुम्हें मेरे साथ तीन डेट्स पर चलने होंगे। कैप्टन लिली से कहता है कि एक्सेप्ट मत करना, पर लिली तो चॉकलेट्स एक्सेप्ट कर लेती है। वीता कहती है कि क्या इसकी हरकतें तुम्हें कुछ जानी पहचानी नहीं लग रही है। कैप्टन उशियाओ से पूछते हैं कि तुम्हारे डैड कौन है। तभी एंट्री मारता है सेन, जो कहता है कि उशियाओ मेरा बेटा है। तो वो आकर उशियाओ से कहता है कि मेरे बेटे, तुम्हें लिली का दिल जीतना ही होगा और उससे शादी करके हमारे घर ले आना, मेरा फुल सपोर्ट तुम्हारे साथ है। उशियाओ कहता है ठीक है डैड। ये कहकर वो लिली को आई लव यू कहता है, जो देखकर वीता और कैप्टन तो हंसने ही लग जाते हैं और कहते हैं कि ये बाप बेटे नहीं सुधरेंगे। तो सेन उशियाओ को लेकर जाने लगता है। तो कैप्टन कहता है कि ओए छोटू, मैं तुम्हें अपनी बेटी से शादी करने नहीं दूंगा। तो कैप्टन लिली से पूछता है कि वो तुम्हें पसंद नहीं है ना, पर लिली कहती है नहीं तो मुझे वो पसंद है। जो सुन कैप्टन तो रोने लग जाता है। तो लिली कहती है कि डोंट वरी पापा, मैं उसे लाइक नहीं करती। तो इनकी इसी फैमिली नोकझोंक के साथ इस ड्रामे का भी हैप्पी एंडिंग यहीं पर हो जाता है।